Chapter 11 thinking like a trader. यदि आपने मुझे डिजिटल trading को इसके सिंपलेस्ट रूप में करने के लिए कहा है तो मैं कहूँगा कि यह एक पैटर्न पहचान नंबर गेम है। हम पैटर्न की पहचान करने, जोखिम को डिफाइंड करने और लाभ लेने के लिए डिटरमिंड करने के लिए मार्केट एनालिसिस का उपयोग करते हैं। trade या तो काम करता है या नहीं। किसी भी मामले में हम अगले trade के लिए मर जाते हैं। यह इतना आसान है, लेकिन यह कुछ रूप से आसान नहीं है। वास्तव में trading शायद सबसे कठिन चीज़ है जिस पर आप कभी भी सफल होने का प्रयास करेंगे। ऐसा इसलिए नहीं है क्योंकि इसके लिए बुद्धि की आवश्यकता होती है, बिल्कुल ही विपरीत। लेकिन क्योंकि जितना अधिक आप सोचते हैं कि आप जानते हैं, आप उतने ही कम सफल होंगे। trading कठिन है क्योंकि आपको जानकारी न होने की स्थिति में काम करना पड़ता है। भले ही आपका एनालिसिस कई बार पूरी तरह से सही साबित हो सकता है। बिना जानने की स्थिति में काम करने के लिए आपको अपनी एक्सपेक्टेशंस को ठीक से मैनेज करना होगा। अपनी एक्सपेक्टेशंस को ठीक से मैनेज करने के लिए आपको अपने मेंटल एनवायरनमेंट को फिर से ऑर्गेनाइज्ड करना चाहिए ताकि आप बिना किसी संदेह के पांच बेसिक सच में विश्वास कर सकें। इस चैप्टर में मैं आपको एक trading एक्सरसाइज देने जा रहा हूं जो मार्केट के बारे में इन सच्चाइयों को आपके मेंटल एनवायरनमेंट में फंक्शनल लेवल पर एकीकृत करेगा। इस प्रोसेस में मैं आपको एक trader के विकास के तीन स्टेप्स के बारे में बताता हूं। पहला स्टेज मैकेनिकल स्टेज है। इस स्टेप में आप एक असीमित एनवायरनमेंट में काम करने के लिए आवश्यक आत्मविश्वास का निर्माण करें। दो, किसी trading सिस्टम को फ्लॉलेसली तरीके से एग्जीक्यूशन करना सीखें। तीन, अपने दिमाग को प्रोबेबिलिटी पांच फंडामेंटल सच में सोचने के लिए ट्रेंड करें। चार, एक trader के रूप में अपनी निरंतरता में एक मजबूत स्थिर विश्वास पैदा करें। एक बार जब आप इस पहले स्टेज को पूरा कर लेते हैं तो आप trading के सब्जेक्टिव स्टेज में आगे बढ़ सकते हैं। इस स्टेज में आप जो कुछ भी करना चाहते हैं उसे करने के लिए मार्केट की गति की प्रकृति के बारे में आपने जो कुछ भी सीखा है उसका उपयोग करते हैं। इस स्टेज में बहुत अधिक स्वतंत्रता है, इसलिए आपको सीखना होगा कि पिछले चैप्टर में उल्लिखित किसी भी अनसुलझे सेल्फ असेसमेंट मुद्दों का आउटकम होने वाली trading एरर्स को बनाने के लिए अपनी सेंसिटिविटी की निगरानी कैसे करें। तीसरा स्टेज सहज ज्ञान युक्त स्टेज है। सहज रूप से trading करना विकास का सबसे उन्नत स्टेज है। यह मार्शल आर्ट में ब्लैक बेल्ट अर्जित करने के बराबर trading है। अंतर यह है कि आप सहज होने की कोशिश नहीं कर सकते।
क्योंकि इंट्यूशन सहज है, यह रैशनल लेवल पर हम जो जानते हैं उससे नहीं आता है। हमारे दिमाग का रैशनल हिस्सा किसी ऐसे सोर्स से प्राप्त जानकारी के प्रति स्वाभाविक रूप से अनबिलीवर लगता है जिसे वह नहीं समझता है। यह महसूस करना कि कुछ होने वाला है, यह जानने का एक रूप है जो उस चीज़ से बहुत अलग है जिसे हम रैशनल रूप से जानते हैं। मैंने कई ट्रेडर्स के साथ काम किया है जिन्हें अक्सर आगे क्या होने वाला था, इसका एक बहुत मजबूत सहज ज्ञान था। केवल खुद के रैशनल हिस्से के साथ सामना करने के लिए, जो लगातार कार्रवाई के दूसरे सिलेबस के लिए तर्क देते थे। बेशक, अगर उन्होंने अपने इंट्यूशन का पालन किया होता, तो उन्हें बहुत सेटिस्फाइंग आउटकम का अनुभव होता। इसके बजाय, उनके साथ जो समाप्त हुआ वो आमतौर पर बहुत अनसेटिस्फाइंग था। खासकर जब उनकी तुलना उस चीज़ से की जाती है जिसे वे अदरवाइज संभव मानते थे। जिस तरह से मुझे पता है कि आप सहज होने का प्रयास कर सकते हैं, वो है कि आप अपने सहज इम्पल्सेस को प्राप्त करने और कार्य करने के लिए सबसे अनुकूल मन की स्थिति स्थापित करने पर काम करें। द मैकेनिकल स्टेज trading का मैकेनिकल स्टेज विशेष रूप से उस तरह के trading स्किल्स, विश्वास, आत्मविश्वास और संभावनाओं में सोच के निर्माण के लिए डिज़ाइन किया गया है जो आपको लगातार आउटकम बनाने के लिए मजबूर करेगा। मैं लगातार रिजल्ट्स को एक लगातार बढ़ते इक्विटी कर्व के रूप में डिफाइंड करता हूँ, जिसमें केवल मामूली गिरावट होती है जो कि एजेस के नेचुरल आउटकम हैं जो काम नहीं करते हैं। एक पैटर्न खोजने के अलावा जो आपके पक्ष में एक जीतने वाले trade की बाधाओं को रखता है। लगातार बढ़ती इक्विटी कर्व प्राप्त करना किसी भी सेंसिटिविटी को व्यवस्थित रूप से समाप्त करने का एक कार्य है जो आपको डर, एंथुसियास्टिक या सेल्फ असेसमेंट आधारित trading एरर्स को बनाने के लिए हो सकता है, इस बुक में डिस्क्राइब किया है। एरर्स को दूर करने और सेल्फ असेसमेंट की अपनी भावना का विस्तार करने के लिए उन स्किल्स के टेकओवर की आवश्यकता होगी जो प्रकृति में सभी साइकोलॉजिकल हैं। स्किल्स साइकोलॉजिकल हैं क्योंकि हर एक अपने प्योरेस्ट रूप में बस एक विश्वास है। याद रखें कि जिन विश्वासों से हम काम करते हैं, वे हमारे मन की स्थिति को डिटरमिन करेंगे और हमारे अनुभवों को इस तरह से आकार देंगे कि जो हम पहले से ही सच मानते हैं उसे लगातार मजबूत करते हैं। एक विश्वास कितना सच्चा है एनवायरनमेंट की स्थिति के रिलेटिव, यह इस बात से डिटरमिन किया जा सकता है कि यह हमारी कितनी अच्छी सेवा करता है।
वो है जिस हद तक यह हमें अपने ऑब्जेक्टिव्स को पूरा करने में मदद करता है। यदि एक ट्रेडर के रूप में लगातार आउटकम उत्पन्न करना आपका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है, तो एक विश्वास पैदा करना, एक कॉन्शियस एक्टिव अवधारणा जो परिवर्तन का विरोध करती है और एक्सप्रेशन की मांग करती है कि मैं एक लगातार सफल ट्रेडर हूँ, एनर्जी के प्राइमरी सोर्स के रूप में कार्य करेगा जो आपके प्रबंधन करेगा धारणाओं, व्याख्याओं, एक्सपेक्टेशंस और कार्यों को उन तरीकों से करना जो विश्वास को संतुष्ट करते हैं और परिणामस्वरूप ऑब्जेक्टिव एक इम्प्रेसिव विश्वास पैदा करना कि मैं लगातार सफल ट्रेडर हूँ, को लगातार सफलता के कई सिद्धांतों का पालन करने की आवश्यकता है। इनमें से कुछ सिद्धांत अनडाउटेडली trading के बारे में आपके द्वारा पहले से हासिल किए गए कुछ विश्वासों के साथ सीधे संघर्ष में होंगे। यदि ऐसा है, तो आपके पास जो कुछ है वो उन विश्वासों का एक क्लासिक एग्जाम्पल है जो इच्छा के साथ सीधे संघर्ष में है। यहाँ की एनर्जी उस लड़के से अलग नहीं है जो उस लड़के के लिए था जो अन्य बच्चों की तरह बनना चाहता था जो कुत्तों के साथ खेलने से डरते नहीं थे। वो खुद को इस तरह से व्यक्त करना चाहता था जो उसे कम से कम शुरू में लगभग असंभव लगा। अपनी इच्छा को पूरा करने के लिए उन्हें परिवर्तन की एक एक्टिव प्रोसेस में कदम रखना पड़ा। उनकी तकनीक सरल थी, उन्होंने जो कुछ हासिल करने की कोशिश की थी उस पर ध्यान केंद्रित करने के लिए जितना हो सके उतना कठिन प्रयास किया और धीरे धीरे उन्होंने आपस में विरोधी विश्वास को इनएक्टिव कर दिया और उस विश्वास को मजबूत किया जो उनकी इच्छा के अनुरूप था। किसी पॉइंट पर यदि आपकी यही इच्छा है, तो आपको अपने आप को एक कंसिस्टेंट विजेता में बदलने की प्रोसेस में कदम रखना होगा। जब व्यक्तिगत परिवर्तन की बात आती है, तो सबसे महत्वपूर्ण तत्व आपकी परिवर्तन की इच्छा, आपके इरादे की स्पष्टता और आपकी इच्छा की ताकत है। फाइनली, इस प्रोसेस के काम करने के लिए आपको हर दूसरे कारण या trading के लिए जस्टिफिकेशन पर समानता का सिलेक्शन करना होगा। यदि ये सभी अवयव पर्याप्त रूप से मौजूद हैं, तो इंटरनल बाधाओं की परवाह किए बिना आप अपने आप को पाते हैं। आप जो चाहते हैं वो फाइनली स्ट्रांग होगा। ऑब्जर्व योरसेल्फ। कंसिस्टेंसी बनाने की प्रोसेस में पहला कदम यह देखना है कि आप क्या सोच रहे हैं, कह रहे हैं और क्या कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि एक ट्रेडर के रूप में हम जो कुछ भी सोचते हैं, कहते हैं या करते हैं, उसमें योगदान होता है और इसलिए हमारी मेंटल सिस्टम में कुछ विश्वास को पुष्ट करता है। चूँकि कंपैटिबल बनने की प्रोसेस प्रकृति में साइकोलॉजिकल है, इसलिए इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि आपको अपनी विभिन्न साइकोलॉजिकल प्रक्रियाओं पर ध्यान देना शुरू करना होगा। विचार फाइनली अपने स्वयं के विचारों, शब्दों और कार्यों का एक ऑब्जेक्टिव सुपरवाइजर बनना सीखना है। trading एरर करने के खिलाफ आपकी रक्षा की पहली लाइन यह है कि आप इसके बारे में सोचते हुए खुद को पकड़ लें। बेशक, रक्षा की अंतिम लाइन अपने आप को अधिनियम में पकड़ना है। यदि आप इन प्रक्रियाओं के पर्यवेक्षक बनने के लिए खुद को प्रतिबद्ध नहीं करते हैं, तो आपकी अनुभूति हमेशा अनुभव के बाद आएगी। आमतौर पर जब आप गहरे अफसोस और निराशा की स्थिति में होते हैं। अपने आप को न्यूट्रल रूप से देखने का अर्थ है अपने बारे में निर्णय किए बिना इसे करना। हो सकता है कि आप में से कुछ लोगों के लिए जीवन भर अन्य लोगों से मिले कठोर, न्यायपूर्ण व्यवहार को देखते हुए ऐसा करना इतना आसान न हो। एज अ रिजल्ट, व्यक्ति किसी भी गलती को भावनात्मक दर्द से जोड़ना सीख जाता है। कोई भी भावनात्मक दर्द की स्थिति में रहना पसंद नहीं करता है। इसलिए हम आमतौर पर यह स्वीकार करने से बचते हैं कि हमने जितना संभव हो सके गलती के रूप में डिफाइंड करना सीखा है। हमारे रोजमर्रा के जीवन में गलतियों का सामना नहीं करने के आमतौर पर उतने विनाशकारी आउटकम नहीं होते हैं। अगर हम ट्रेडर के रूप में अपनी गलतियों का सामना करने से बचते हैं। एग्जाम्पल के लिए, जब मैं फ्लोर ट्रेडर्स के साथ काम कर रहा होता हूँ, तो मैं जिस सादृश्य का उपयोग यह बताने के लिए करता हूँ कि वे कितनी अनसर्टन स्थिति में हैं, उन्हें खुद को ग्रैंड कैनियन पर एक पुल के पार चलने की कल्पना करने के लिए कहना है। पुल की चौड़ाई सीधे उनके द्वारा किए जाने वाले कॉन्ट्रैक्ट्स की नंबर से संबंधित है। इसलिए, एग्जाम्पल के लिए, एक कॉन्ट्रैक्ट वाले ट्रेडर के लिए पुल बहुत चौड़ा है, जैसे कि 20 फीट। 20 फीट चौड़ा एक पुल आपको एरर के लिए बहुत अधिक सहनशीलता की अनुमति देता है। इसलिए आपको अपने द्वारा उठाए जाने वाले प्रत्येक कदम पर अत्यधिक सावधानी या ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता नहीं है। फिर भी, यदि आप ठोकर खाते हैं और एज पर यात्रा करते हैं, तो घाटी के तल तक की बूंद एक मील है। नहीं जानता कि कितने लोग बिना रेलिंग के एक संकरे पुल पर चलेंगे, जहां जमीन एक मील नीचे है, लेकिन मेरा अनुमान रिलेटिवली कम है। इसी तरह, कुछ लोग फ्यूचर्स एक्सचेंजेस के फर्श पर trading से जुड़े जोखिमों को उठाएंगे। कुछ रूप से एक कॉन्ट्रैक्ट फ्लोर ट्रेडर खुद को बहुत नुकसान पहुंचा सकता है।
एक मील ऊँचे पुल से गिरने के विपरीत नहीं, लेकिन वन कॉन्ट्रैक्ट वाला ट्रेडर भी एरर्स, गलत अनुमानों या असामान्य रूप से वायलेंट मार्केट चाल के लिए खुद को व्यापक टॉलरेंस दे सकता है जहाँ वो खुद को गलत पक्ष में पा सकता है। दूसरी ओर, एक समय में 500 ट्रेजरी बॉन्ड फ्यूचर्स की औसत स्थिति के साथ मैंने अपने स्वयं के खाते के लिए ट्रेडों के साथ काम करने वाले सबसे बड़े फ्लो ट्रेडरों में से एक। वो अक्सर 1000 से अधिक कॉन्ट्रैक्ट्स की स्थिति रखता है। एक हज़ार टी बॉन्ड कॉन्ट्रैक्ट्स की स्थिति इकतीस हज़ार पाँच सौ डॉलर प्रति टिक है, सबसे छोटा वृद्धिशील प्राइस परिवर्तन जो एक बॉन्ड कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है। बेशक, टी बॉन्ड वायदा बहुत अनस्टेबल हो सकता है और कुछ ही सेकंड में किसी भी दिशा में कई टीकों का ट्रेड कर सकता है। जैसे जैसे ट्रेडर की स्थिति का आकार बढ़ता है, ग्रांड कैन्यन पर हमारे पुल की चौड़ाई कम होती जाती है। लार्ज बॉन्ड्स ट्रेडर के मामले में पुल एक पतले तार के आकार तक नैरो हो गया है। जाहिर है, उसे अपने हर कदम पर बेहद संतुलित और बहुत ध्यान केंद्रित करना होगा। जरा सी चूक या हवा के झोंके से वो तार से गिर सकता है। अगला पड़ाव, एक मील नीचे। अब, जब वो trading गड्ढे में होता है, तो वो छोटी सी गलती या हवा का हल्का झोंका एक विचलित करने वाले विचार के बराबर होता है। बस इतना ही, बस एक विचार या कुछ और जहाँ वो खुद को एक या दो सेकंड के लिए भी अपना ध्यान केंद्रित करने देता है। व्याकुलता के उस मोमेंट में वो अपनी स्थिति को समाप्त करने के अपने अंतिम अनुकूल अवसर को चूक सकता था। उसे अपने ट्रेड से बाहर निकालने के लिए पर्याप्त मात्रा के साथ अगला मूल्य लेवल कई टिक्स दूर हो सकता है। या तो एक बड़ा नुकसान पैदा कर सकता है या उसे मार्केट में पर्याप्त जीतने वाला ट्रेड वापस देने के लिए मजबूर कर सकता है। यदि लगातार आउटकम उत्पन्न करना एरर्स को दूर करने का एक कार्य है, तो यह कहना एक अंडरस्टेटमेंट है कि यदि आप एक गलती को स्वीकार नहीं कर सकते हैं तो आपको अपने ऑब्जेक्टिव को प्राप्त करने में बहुत कठिनाई होगी। जाहिर है, यह कुछ ऐसा है जो बहुत कम लोग कर सकते हैं। और यह इस बात का हिसाब है कि इतने कम लगातार विजेता क्यों हैं। वास्तव में, किसी गलती को स्वीकार न करने की ट्रेंड मानव जाति में इतनी कॉम्प्रिहेंसिव है कि यह मान सकता है कि यह मानव स्वभाव की एक सहज कैरेक्टरिस्टिक है। मुझे विश्वास नहीं है कि यह मामला है, और न ही मुझे विश्वास है कि हम गलती, गलत अनुमान या एरर करने के लिए उपहास करने या खुद को कम सोचने की क्षमता के साथ पैदा हुए हैं।
गलतियाँ करना जीने का एक स्वाभाविक कार्य है और यह तब तक जारी रहेगा जब तक हम उस पॉइंट तक नहीं पहुँच जाते जिस पर एक, हमारे सभी विश्वास हमारी इच्छाओं के साथ एब्सोल्यूट हार्मनी में हैं, और दो, हमारे सभी विश्वास इस तरह से स्ट्रक्चर्ड हैं कि वे पूरी तरह से हैं एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से जो काम करता है उसके अनुरूप। जाहिर है, अगर हमारे विश्वास एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से काम करने के अनुरूप नहीं है, तो गलती करने की संभावना अधिक है। यदि अनिवार्य नहीं है, हम अपने ऑब्जेक्टिव के लिए उचित कदमों को नहीं समझ पाएंगे। इससे भी बदतर, हम यह समझने में सक्षम नहीं होंगे कि हम जो चाहते हैं वो उपलब्ध नहीं हो सकता है, या उस मात्रा में उपलब्ध हो सकता है जो हम चाहते हैं या उस समय जब हम इसे चाहते हैं। दूसरी ओर, गलतियां जो उन विश्वासों का आउटकम हैं जो हमारे ऑब्जेक्टिव्स के विरोध में हैं, हमेशा स्पष्ट या स्पष्ट नहीं होती हैं। हम जानते हैं कि वे हमारी कॉन्शियसनेस पर सच के अपने वर्शन्स को व्यक्त करते हुए विरोधी ताकतों के रूप में कार्य करेंगे, और वे ऐसा कई तरीकों से कर सकते हैं। पता लगाने में सबसे कठिन एक विचलित करने वाला विचार है जो ध्यान या एकाग्रता में मोमेंटरी चूक का कारण बनता है। सतह पर यह महत्वपूर्ण नहीं लग सकता है, लेकिन जैसा कि घाटी के ऊपर पुल की एनालॉजी में है, जब बहुत कुछ दांव पर लगा होता है, यहाँ तक ध्यान केंद्रित रहने की थोड़ी कम क्षमता भी विनाशकारी रेशियो की एरर का आउटकम हो सकती है। यह सिद्धांत लागू होता है चाहे वो trading, खेल आयोजन या कंप्यूटर प्रोग्रामिंग हो। जब हमारा इरादा स्पष्ट होता है और किसी भी विरोधी एनर्जी से कम नहीं होता है, तो हमारी केंद्रित रहने की क्षमता अधिक होती है और अधिक संभावना है कि हम अपने ऑब्जेक्टिव को पूरा करेंगे। इससे पहले मैंने विजयी एटीट्यूड को हमारे प्रयासों की सकारात्मक अपेक्षा के रूप में डिफाइंड किया था, इस स्वीकृति के साथ कि हमें जो भी आउटकम मिलते हैं वे हमारे विकास के लेवल का सही रिफ्लेक्शन है और हमें बेहतर करने के लिए क्या सीखने की आवश्यकता है। जो चीज़ लगातार महान एथलीटों और कलाकारों को बाकी सभी से अलग करती है, वो है गलती करने के डर की उनकी विशिष्ट कमी। उनके डरने का कारण यह है कि जब वे गलती करते हैं तो उनके पास खुद को कम सोचने का कोई कारण नहीं होता है, जिसका अर्थ है कि उनके पास नेगेटिव चार्ज एनर्जी का भंडार नहीं है जो अच्छी तरह से इंतजार कर रहा है और उनके कॉन्शियस विचार पर उछाल अपने इच्छित शिकार पर झपटने के लिए सही समय की प्रतीक्षा कर रहे शेर की तरह प्रोसेस। स्वयं की आलोचना किए बिना अपनी एरर्स से जल्दी से आगे बढ़ने की इस असामान्य क्षमता का क्या कारण है?
एक एक्सप्लेनेशन यह हो सकता है कि वे बेहद असामान्य माता पिता शिक्षकों और प्रशिक्षकों के साथ बड़े हुए, जिन्होंने अपने शब्दों और उदाहरणों से उन्हें सच्चे प्यार, लव और एक्सेप्टेंस के साथ अपने गलत अनुमानों और एरर्स को ठीक करना सिखाया। मैं कहता हूँ, बेहद असामान्य, क्योंकि हम में से कई लोग बिल्कुल विपरीत अनुभव के साथ बड़े हुए हैं। हमें क्रोध, अधीरता और एक्सेप्टेंस की एक स्पष्ट कमी के साथ अपनी गलतियों या गलत अनुमानों को ठीक करना सिखाया गया था। क्या यह संभव है कि महान एथलीटों के लिए गलतियों के संबंध में उनके पिछले पॉजिटिव अनुभवों ने उन्हें यह विश्वास प्राप्त करने के लिए प्रेरित किया कि गलतियाँ केवल उस मार्ग की ओर इशारा करती हैं जहाँ उन्हें अपने विकास और सुधार के प्रयासों पर ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता है? इस तरह की धारणा के साथ नेगेटिव रूप से चार्ज की गई एनर्जी का कोई सोर्स नहीं है और फलस्वरूप आत्मनिंदा करने वाले विचारों का कोई सोर्स नहीं है। हालाँकि, हम में से बाकी, जो हमारे कार्यों के लिए नेगेटिव प्रतिक्रियाओं की अधिकता का अनुभव करते हुए बड़े हुए हैं, स्वाभाविक रूप से गलतियों के बारे में विश्वास हासिल करेंगे। गलतियों से हर कीमत पर बचा जाना चाहिए। अगर मैं करता हूं तो मेरे साथ कुछ गलत होना चाहिए। गलती, मुझे एक पेंच अप होना चाहिए, या अगर मैं गलती करता हूं तो मुझे एक बुरा व्यक्ति होना चाहिए। याद रखें कि प्रत्येक विचार, शब्द और कार्य हमारे अपने बारे में किसी न किसी विश्वास को पुष्ट करते हैं। यदि बार बार नेगेटिव आत्म आलोचना द्वारा हम यह विश्वास प्राप्त करते हैं कि हम पेंच अप हैं, तो वो विश्वास हमारे विचारों में स्वयं को व्यक्त करने का एक तरीका खोज लेगा, जिससे हम विचलित हो जाएँगे और खराब हो जाएँगे। हमारे शब्दों पर हमें अपने बारे में या दूसरों के बारे में बातें कहने के लिए, यदि हम उनमें समान विशेषताओं को देखते हैं, जो हमारे विश्वास को दर्शाते हैं, और हमारे कार्यों पर हमें ऐसे तरीकों से व्यवहार करने के लिए प्रेरित करता है जो स्पष्ट रूप से आत्म तोड़फोड़ कर रहे हैं। यदि आप लगातार विजेता बनने जा रहे हैं, तो उस तरह के नेगेटिव आरोप वाले संदर्भ में गलतियाँ मौजूद नहीं हो सकती, जिसमें वे अधिकांश लोगों द्वारा आयोजित किए जाते हैं। आपको कुछ हद तक अपने आप पर नज़र रखने में सक्षम होना चाहिए। और यदि आप में भावनात्मक दर्द का अनुभव करने की क्षमता है तो यह करना मुश्किल होगा यदि और जब आप खुद को गलती करने की प्रोसेस में पाते हैं। यदि यह क्षमता मौजूद है तो आपके पास दो विकल्प हैं।
एक, आप सकारात्मक रूप से चार्ज्ड विश्वासों के एक नए सेट को प्राप्त करने पर काम कर सकते हैं कि गलती करने का क्या मतलब है। साथ ही किसी भी नेगेटिव चार्ज किए गए विश्वासों को इनएक्टिव करना जो अन्यथा बहस करेंगे या गलती करने के लिए आपको अपने बारे में कम सोचने का कारण बनेंगे। दो, यदि आपको यह पहली पसंद अनडिजायरेबल लगती है तो आप अपनी trading व्यवस्था को स्थापित करने के तरीके से एरर्स की संभावना की भरपाई कर सकते हैं। इसका मतलब यह है कि यदि आप ट्रेड करने जा रहे हैं और खुद की निगरानी नहीं कर रहे हैं, लेकिन साथ ही आप लगातार आउटकम चाहते हैं, तो विशेष रूप से मैकेनिकल स्टेज से trading करने से दुविधा का समाधान होगा। अन्यथा, गलतियों से जुड़ी नेगेटिव चार्ज एनर्जी से छुटकारा पाने के बाद अपने आप को मॉनिटर करना सीखना एक रिलेटिवली सरल प्रोसेस है। वास्तव में यह आसान है। आपको केवल यह तय करना है कि आप स्वयं की निगरानी क्यों करना चाहते हैं, जिसका अर्थ है कि आपको पहले एक स्पष्ट ऑब्जेक्टिव को ध्यान में रखना होगा। जब आप अपने ऑब्जेक्टिव के बारे में स्पष्ट हों, तो बस अपना ध्यान उस ओर लगाना शुरू करें जो आप सोचते हैं, कहते हैं या करते हैं। यदि और जब आप नोटिस करते हैं कि आप अपने ऑब्जेक्टिव पर या अपने ऑब्जेक्टिव को पूरा करने के लिए वृद्धिशील कदमों पर ध्यान केंद्रित नहीं कर रहे हैं, तो अपने विचारों, शब्दों या कार्यों को इस तरह से रीडायरेक्ट करना चुनें जो आप पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं। जितनी बार आवश्यक हो रीडायरेक्ट करते रहें। जितना अधिक आप इस प्रोसेस में शामिल होंगे, विशेष रूप से यदि आप इसे कुछ हद तक दृढ़ विश्वास के साथ कर सकते हैं, तो आप तेजी से एक मेंटल ढांचा तैयार करेंगे जो आपके ऑब्जेक्टिव्स के अनुरूप है, बिना किसी विरोधाभासी विश्वास के प्रतिरोध के। The role of self discipline. मैं उस प्रोसेस को कहता हूँ जिसका मैंने अभी अभी आत्म अनुशासन का वर्णन किया है। जब वो लक्ष्य या इच्छा हमारे मेंटल एनवायरनमेंट के किसी अन्य घटक, विश्वास के साथ संघर्ष करती है, तो मैं अपने लक्ष्य या इच्छा की वस्तु पर ध्यान केंद्रित करने के लिए एक मेंटल तकनीक के रूप में आत्म अनुशासन को डिफाइंड करता हूँ। इस परिभाषा के बारे में आपको सबसे पहले ध्यान देना चाहिए कि आत्म अनुशासन एक नई मेंटल रूपरेखा बनाने की एक तकनीक है। यह एक व्यक्तित्व विशेषता नहीं है। लोग आत्म अनुशासन के साथ पैदा नहीं होते हैं। वास्तव में, जब आप इस पर विचार करते हैं कि मैं इसे कैसे डिफाइन करता हूँ, तो अनुशासन के साथ पैदा होना भी संभव नहीं है। हालांकि, व्यक्तिगत परिवर्तन की प्रोसेस में उपयोग की जाने वाली तकनीक के रूप में।
कोई भी आत्म अनुशासन का उपयोग करना चुन सकता है। यहाँ मेरे जीवन से एक उदाहरण दिया गया है जो इस तकनीक के काम करने की सहज गतिशीलता को दिखाता है। 1978 में मैंने फैसला किया कि मुझे एक धावक बनना है। मुझे ठीक से याद नहीं है कि मेरी सहज प्रेरणा क्या थी, सिवाय इसके कि मैंने पिछले आठ वर्षों को एक बहुत ही इनएक्टिव जीवन शैली में बिताया था। मैं किसी भी खेल या शौक में शामिल नहीं था, जब तक कि आप टेलीविज़न देखना एक शौक नहीं कहते। पहले हाई स्कूल और कॉलेज के कम से कम हिस्से में मैं खेलों में बहुत एक्टिव था, खासकर आइस हॉकी में। हालाँकि कॉलेज से बाहर आते हुए मेरी जिंदगी उस तरह से सामने आ रही थी जिसकी मैंने उम्मीद की थी। यह मेरी पसंद का नहीं था, लेकिन उस समय मैं इसके बारे में कुछ भी करने में शक्तिहीन महसूस कर रहा था। इसने इनएक्शन की अवधि को जन्म दिया, जो यह कहने का एक अच्छा तरीका है कि मैं गंभीर रूप से उदास था। फिर से, मुझे यकीन नहीं है कि मुझे अचानक एक धावक बनने के लिए क्या प्रेरित किया। शायद मैंने कुछ टीवी कार्यक्रम देखा जिसने मेरी रुचि को जगाया। हालाँकि, मुझे याद है कि प्रेरणा क्रिया मजबूत थी। इसलिए, मैं बाहर गया और अपने लिए कुछ दौड़ने वाले जूते खरीदे, उन्हें पहन लिया और दौड़ने के लिए बाहर चला गया। पहली चीज जो मैंने खोजी वो यह थी कि मैं यह नहीं कर सकता था। मुझमें 50 या 60 गज से अधिक दौड़ने की शारीरिक क्षमता नहीं थी। यह बहुत आश्चर्य की बात थी। मुझे एहसास नहीं था और न ही मुझे कभी विश्वास होगा कि मैं इतना आकार से बाहर था कि मैं सौ गज भी नहीं दौड़ सकता था। यह एहसास इतना निराशाजनक था कि मैंने दो या तीन सप्ताह तक फिर से दौड़ने की कोशिश नहीं की। अगली बार आउट होने पर मैं अभी भी पचास या साठ गज से अधिक नहीं दौड़ सका। मैंने अगले दिन फिर से कोशिश की, जाहिर है उसी आउटकम के साथ। मैं अपनी बिगड़ती शारीरिक स्थिति से इतना निराश हो गया था कि मैं फिर से चार महीने तक नहीं दौड़ा। अब यह उन्नीस का वसंत है। मैं एक बार फिर से एक धावक बनने के लिए स्ट्रॉन्ग संकल्पित हूँ, लेकिन साथ ही अपनी प्रगति की कमी से बहुत निराश हूँ। जब मैं अपनी दुविधा पर विचार कर रहा था, तो मुझे लगा कि मेरी एक समस्या यह थी कि मेरे पास काम करने का कोई लक्ष्य नहीं था। यह कहना कि मैं एक धावक बनना चाहता था बहुत अच्छा था, लेकिन इसका क्या मतलब था?
मैं वास्तव में नहीं जानता था। यह बहुत अस्पष्ट और सारगर्भित था। मुझे काम करने के लिए कुछ और ठोस करना था। इसलिए मैंने फैसला किया कि मैं गर्मियों के अंत तक पाँच मील दौड़ने में सक्षम होना चाहता हूँ। उस समय पाँच मील दुर्गम लग रहा था, लेकिन यह सोचकर कि मैं इसे करने में सक्षम हो सकता हूँ, बहुत उत्साह पैदा हुआ। उत्साह के इस बढ़े हुए लेवल ने मुझे उस सप्ताह चार बार दौड़ने के लिए पर्याप्त प्रोत्साहन दिया। इस पहले सप्ताह के अंत में मुझे यह जानकर वास्तव में आश्चर्य हुआ कि थोड़ा सा व्यायाम भी मेरी सहन शक्ति और हर बार थोड़ा आगे दौड़ने की क्षमता में सुधार करता है। इससे और भी उत्साह पैदा हुआ। इसलिए मैं बाहर गया और एक स्टॉप वॉच और एक खाली किताब खरीदी, जिसका इस्तेमाल रनिंग डायरी के रूप में किया जा सकता है। मैंने दो मील का कोर्स स्थापित किया और प्रत्येक तिमाही मील को चिन्हित किया। डायरी में मैंने तारीख, अपनी दूरी, अपना समय और हर बार दौड़ने पर शारीरिक रूप से कैसा महसूस किया, उसे दर्ज किया। अब मुझे लगा कि मैं पाँच मील की दूरी पर अपने रास्ते पर ठीक हूँ, जब तक कि मैं सचमुच अपनी अगली समस्याओं में भाग नहीं गया। सबसे बड़े आपस में विरोधी और विचलित करने वाले विचार थे जो हर बार जब मैंने तय किया कि मैं बाहर जाकर दौड़ना चाहता हूँ तो मेरी चेतना में बाढ़ आ गई। मैं इसे नहीं करने के कारणों की नंबर और तीव्रता पर चकित था। यह गर्म या बाहर ठंडा है, ऐसा लगता है कि बारिश होने वाली है। मैं अभी भी थोड़ा थक गया हूँ पिछली बार जब मैं दौड़ा था, भले ही यह तीन दिन पहले था। मुझे पता है कि कोई और ऐसा नहीं कर रहा है। यह सबसे प्रचलित, जैसे ही यह टीवी कार्यक्रम समाप्त हो जाएगा, मैं जाऊंगा। बेशक मैं कभी नहीं गया। मैं जो हासिल करने की कोशिश कर रहा था उस पर अपने कॉन्शियस ध्यान को रीडायरेक्ट करने के अलावा मुझे इस आपस में विरोधी मेंटल एनर्जी से निपटने का कोई अन्य तरीका नहीं पता था। मैं वास्तव में गर्मियों के अंत तक पाँच मील की दूरी तक पहुंचना चाहता था। मैंने पाया कि कभी-कभी मेरी इच्छा संघर्ष से अधिक प्रबल होती है। एज अ रिजल्ट, मैं अपने दौड़ने के जूते प्राप्त करने में कामयाब रहा, वास्तव में बाहर कदम रखा और दौड़ना शुरू किया। हालांकि कई बार मेरे आपस में विरोधी और ध्यान भंग करने वाले विचारों ने मुझे शांत रखा। वास्तव में शुरुआती स्टेज में मेरा अनुमान है कि दो तिहाई बार मैं आपस में विरोधी एनर्जी को पार करने में असमर्थ रहा। मेरे सामने अगली समस्या यह थी कि जब मैं उस पॉइंट पर पहुंचना शुरू किया जहां मैं एक मील दौड़ने में सक्षम था, तो मैं अपने आप से इतना रोमांचित था कि मेरे साथ ऐसा हुआ कि मुझे पाँच मील तक पहुंचाने के लिए एक अतिरिक्त सिस्टम की आवश्यकता होने वाली थी।
मैंने तर्क दिया कि एक बार जब मैं उस मुकाम पर पहुँच गया जहाँ मैं दो या शायद तीन मील दौड़ सकता था, तो मुझे अपने आप पर इतना अधिक प्रसन्नता होगी कि मुझे अपने पाँच मील के ऑब्जेक्टिव को पूरा करने की कोई आवश्यकता महसूस नहीं होगी। इसलिए मैंने अपने लिए एक नियम बनाया। आप इसे पाँच मील का नियम कह सकते हैं। अगर मैं अपने दौड़ने के जूते पाने में कामयाब रहा और सभी आपस में विरोधी विचारों के बावजूद मुझसे बात करने की कोशिश कर रहा था, तो मैंने पिछली बार दौड़ने की तुलना में कम से कम एक कदम आगे चलने के लिए खुद को प्रतिबद्ध किया। यदि मैं एक कदम से अधिक आगे दौड़ता तो यह कुछ रूप से ठीक था, लेकिन यह एक कदम से कम नहीं हो सकता, चाहे कुछ भी हो। जैसा कि यह पता चला है, मैंने इस नियम को कभी नहीं तोड़ा, और गर्मियों के अंत तक मैंने इसे पाँच मील तक बना दिया। लेकिन फिर मेरे वहाँ पहुँचने से पहले वास्तव में कुछ दिलचस्प और पूरी तरह से अनएक्सपेक्टेड हुआ। जैसे जैसे मैं अपने पाँच मील के ऑब्जेक्टिव को पूरा करने के करीब पहुँचा, धीरे धीरे आपस में विरोधी विचार फैलने लगे। आखिरकार वे बिल्कुल भी मौजूद नहीं थे। उस समय मैंने पाया कि अगर मैं दौड़ना चाहता हूँ तो मैं बिना किसी मेंटल रेजिस्टेंस, संघर्ष या कंपेटिटिव विचारों के ऐसा करने के लिए पूरी तरह से स्वतंत्र था। यह देखते हुए कि यह कितना संघर्ष था, मैं चकित था, कम से कम कहने के लिए। आउटकम मैं अगले 16 साल तक बहुत नियमित रूप से दौड़ता रहा। आप में से जिन लोगों की दिलचस्पी हो सकती है, मैं अब इतना नहीं दौड़ता क्योंकि पाँच साल पहले मैंने फिर से आइस हॉकी खेलना शुरू करने का फैसला किया था। हॉकी एक अत्यंत कठिन खेल है। कभी कभी मैं सप्ताह में चार बार खेलता हूँ। मेरी उम्र आपसे अधिक और खेल के लिए आवश्यक परिश्रम के लेवल को ध्यान में रखते हुए आमतौर पर मुझे ठीक होने में एक या दो दिन लगते हैं, जो और अधिक दौड़ने के लिए ज़्यादा जगह नहीं छोड़ता है। अब यदि आप इन अनुभवों को लेते हैं और उन्हें विश्वासों की प्रकृति के बारे में अब हम जो समझते हैं उसके संदर्भ में डालते हैं, तो हम कई ऑब्जर्वेशन कर सकते हैं। एक, स्टार्ट में रनर्स बनने की मेरी इच्छा में समर्थन का कोई आधार नहीं था। मेरी मेंटल सिस्टम, दूसरे शब्दों में, मेरी इच्छा के अनुरूप एनर्जी का कोई अन्य सोर्स, एक्सप्रेशन की मांग वाली एक एक्टिव अवधारणा नहीं था। दो, उस समर्थन को बनाने के लिए मुझे वास्तव में कुछ करना था। एक विश्वास पैदा करने के लिए कि मैं एक धावक हूँ, के लिए आवश्यक है कि मैं नए विश्वास के अनुरूप अनुभवों की एक सीरीज बनाऊँ।
याद रखें कि हम जो कुछ भी सोचते हैं, कहते हैं या करते हैं, वो हमारे मेंटल सिस्टम में किसी विश्वास के लिए एनर्जी का योगदान देता है। हर बार जब मैंने एक आपस में विरोधी विचार का अनुभव किया और अपने ऑब्जेक्टिव पर सफलतापूर्वक ध्यान केंद्रित करने में सक्षम हो गया, तो मुझे अपने दौड़ने के जूते और दरवाजे से बाहर निकालने के लिए पर्याप्त स्ट्रॉन्ग विश्वास के साथ मैंने इस विश्वास में एनर्जी जोड़ दी कि मैं एक धावक हूँ और उतना ही महत्वपूर्ण। मैंने अनजाने में उन सभी विश्वासों से एनर्जी को दूर कर लिया जो अन्यथा बहस करेंगे। मैं अनजाने में कहता हूँ क्योंकि विरोधाभासी विश्वासों को पहचानने और इनएक्टिव करने के लिए विशेष रूप से डिज़ाइन की गई विभिन्न तकनीकें हैं, लेकिन उस समय मेरे जीवन में मैं परिवर्तन की प्रोसेस की सहज गतिशीलता को नहीं समझ पाया था जिससे मैं गुजर रहा था। इसलिए इस तरह की तकनीकों का लाभ उठाने के लिए मेरे साथ ऐसा नहीं होता। तीन, अब मैं सहजता से, मेंटल पहुँच से, खुद को एक धावक के रूप में व्यक्त कर सकता हूँ, क्योंकि मैं एक रनर हूँ। वो एनर्जेटिक अवधारणा अब मेरी पहचान का एक कार्यशील हिस्सा है। जब मैंने पहली बार शुरुआत की तो मुझे दौड़ने के बारे में कई आपस में विरोधी मान्यताएँ थीं। परिणामस्वरूप मुझे आत्म अनुशासन की तकनीक की आवश्यकता थी। जब हमारे विश्वासी हमारे लक्ष्यों या इच्छाओं के साथ पूरी तरह से अलाइंड होते हैं, तो आपस में विरोधी एनर्जी का कोई सोर्स नहीं होता है। यदि आपस में विरोधी एनर्जी का कोई सोर्स नहीं है, तो विचलित करने वाले विचारों, बहाने, युक्तिकरण, जस्टिफिकेशन या गलतियों, कॉन्शियस या अवचेतन का कोई सोर्स नहीं है। चार, विश्वासों को बदला जा सकता है, और यदि एक विश्वास को बदलना संभव है, तो किसी भी विश्वास को बदलना संभव है, यदि आप समझते हैं कि आप वास्तव में उन्हें नहीं बदल रहे हैं, लेकिन केवल एक अवधारणा से दूसरी अवधारणा में एनर्जी मूव कर रहे हैं। परिवर्तन के लिए लक्षित विश्वास का रूप बरकरार रहता है, इसलिए आपकी मेंटल सिस्टम में दो पूरी तरह से विरोधाभासी विश्वास एक साथ मौजूद हो सकते हैं। लेकिन अगर आपने एक विश्वास से एनर्जी खींची है और दूसरे को पूरी तरह से एक्टिव किया है, तो फंक्शनल पहुँच से कोई विरोधाभास मौजूद नहीं है। केवल यह विश्वास है कि एनर्जी आपके मन की स्थिति, आपकी धारणा और जानकारी की व्याख्या और आपके व्यवहार पर एक बल के रूप में कार्य करने की क्षमता रखेगी। अब मैकेनिकली trading का एकमात्र ऑब्जेक्टिव अपने आप को लगातार सफल ट्रेडर में बदलना है।
यदि आपके मेंटल एनवायरनमेंट में कुछ ऐसा है जो इस विश्वास के निर्माण के सिद्धांतों के विपरीत है कि मैं एक लगातार सफल ट्रेडर हूँ, तो आपको इन सिद्धांतों को एक प्रभावी कार्यशील भाग के रूप में एकीकृत करने के लिए आत्म अनुशासन की तकनीक को नियोजित करने की आवश्यकता होगी। आपकी पहचान। एक बार जब सिद्धांत आप कौन हैं बन जाते हैं, तो आपको आत्म अनुशासन की आवश्यकता नहीं होगी, क्योंकि बीइंग कंसिस्टेंट की प्रोसेस सरल हो जाएगी। याद रखें कि निरंतरता एक जीतने वाले ट्रेड को रखने की क्षमता या उस मामले के लिए जीतने वाले ट्रेडों की एक स्ट्रिंग के समान नहीं है, क्योंकि जीतने वाले ट्रेड को करने के लिए बिल्कुल कोई स्किल्स की आवश्यकता नहीं होती है। आपको बस सही ढंग से अनुमान लगाना है, जो एक सिक्के के उछाल के आउटकम का अनुमान लगाने से अलग नहीं है। जबकि स्थिरता एक मन की स्थिति है, जो एक बार हासिल हो जाने के बाद आपको किसी अन्य तरीके से होने की अनुमति नहीं देगी। आपको लगातार बने रहने की कोशिश नहीं करनी पड़ेगी क्योंकि यह आपकी पहचान का एक स्वाभाविक कार्य होगा। वास्तव में, यदि आपको प्रयास करना है, तो यह इस बात का संकेत है कि आपने लगातार सफलता के सिद्धांतों को प्रभावी, असंबद्ध विश्वासों के रूप में पूरी तरह से एकीकृत नहीं किया है। एग्जाम्पल के लिए, अपने जोखिम को प्री प्लान करना बीइंग कंसिस्टेंट की प्रोसेस में एक कदम है। यदि आपके जोखिम को प्री प्लान करने के लिए कोई विशेष प्रयास करना पड़ता है, यदि आपको इसे करने के लिए कॉन्शियस रूप से खुद को याद दिलाना है, यदि आप किसी भी आपस में विरोधी विचार का अनुभव करते हैं, संक्षेप में, आपको ऐसा करने से बाहर बात करने की कोशिश कर रहे हैं, या यदि आप खुद को एक ट्रेड में पाते हैं जहां आपने अपने जोखिम को पहले से डिफाइंड नहीं किया है, तो यह सिद्धांत आपकी पहचान का मेजर कार्यशील हिस्सा नहीं है। यह आप कौन हैं नहीं है। यदि ऐसा होता तो यह आपके लिए भी नहीं होता कि आप अपने जोखिम को प्री प्लान न करें। यदि और जब विरोध के सभी सोर्स इनएक्टिव कर दिए गए हों, तो अब आपके लिए किसी अन्य तरीके से होने की कोई संभावना नहीं है। एक बार जो संघर्ष था वो लगभग सहज हो जाएगा। उस समय यह अन्य लोगों को लग सकता है कि आप इतने डिसिप्लिन्ड हैं, क्योंकि आप कुछ ऐसा कर सकते हैं जो उन्हें मुश्किल लगता है, यदि असंभव नहीं है। लेकिन वास्तविकता यह है कि आप बिल्कुल डिसिप्लिन्ड नहीं हो रहे हैं। आप बस विश्वासों के एक अलग सेट से काम कर रहे हैं जो आपको इस तरह से व्यवहार करने के लिए मजबूर करता है जो आपकी इच्छाओं, लक्ष्यों या ऑब्जेक्टिव्स के अनुरूप हो।
Creating a belief in consistency. यह विश्वास पैदा करना कि मैं एक कंसिस्टेंट विजेता हूँ, प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है, लेकिन एक रनर बनने के मेरे इरादे की तरह। इसे स्टेप दर स्टेप प्रोसेस में तोड़े बिना इसे लागू करना बहुत कॉम्प्रहेंसिव और सारगर्भित है। तो मैं जो करने जा रहा हूँ वो इस विश्वास को उसके सबसे छोटे कुछ भागों में तोड़ देगा और फिर आपको प्रत्येक भाग को एक मेजर विश्वास के रूप में एकीकृत करने की योजना देगा। निम्नलिखित उपविश्वास building thinking like a trader एक ब्लॉक हैं जो अंडरलाइंग स्ट्रक्चर प्रदान करते हैं, जिसका अर्थ है एक कंसिस्टेंट विजेता बनना। मैं एक लगातार विजेता हूँ क्योंकि एक, मैं अपने एजेस की पहचान करता हूँ। दो, मैं प्रत्येक trade के जोखिम को प्री प्लान करता हूँ। तीन, मैं पूरी तरह से जोखिम स्वीकार करता हूँ या मैं trade को छोड़ने के लिए तैयार हूँ। चार, मैं बिना किसी हिचकिचाहट या हिचकिचाहट के अपने एजेस पर कार्य करता हूँ। पाँच, मैं खुद भुगतान करता हूँ क्योंकि मार्केट मुझे पैसा उपलब्ध कराता है। छह, मैं एरर्स करने के लिए अपनी सेंसिटिविटी की लगातार निगरानी करता हूँ। सात, मैं कंसिस्टेंट सफलता के इन सिद्धांतों की परम आवश्यकता को समझता हूँ और इसलिए मैं उनका कभी उल्लंघन नहीं करता। ये बिलीफ्स कंसिस्टेंसी के सात प्रिंसिपल्स हैं। फंक्शनल लेवल पर इन सिद्धांतों को अपनी मेंटल सिस्टम में एकीकृत करने के लिए आवश्यक है कि आप जानबूझकर उन अनुभवों की एक सीरीज बनाएं जो उनके अनुरूप हों। यह उस लड़के से अलग नहीं है जो कुत्तों के साथ खेलना चाहता था या मेरी रनर बनने की इच्छा से। इससे पहले कि वो एक कुत्ते के साथ खेल पाता, लड़के को पहले सिर्फ एक के करीब आने के लिए कई प्रयास करने पड़े। आखिरकार, जैसे ही उसकी मेंटल सिस्टम में एनर्जी का संतुलन बदल गया, वो बिना किसी आंतरिक प्रतिरोध के कुत्तों के साथ खेल सकता था। एक धावक बनने के लिए मुझे अपने अंदर हर उस चीज के बावजूद दौड़ने का अनुभव बनाना था जो अन्यथा तर्क देती थी। आखिरकार, जैसे जैसे एनर्जी मेरी इस नई परिभाषा के पक्ष में अधिक से अधिक मूव हुई, दौड़ना मेरी पहचान की एक स्वाभाविक एक्सप्रेशन बन गई। जाहिर है, हम यहाँ जो हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं वो एक रनर बनने या कुत्ते को पेट करने की तुलना में कहीं अधिक जटिल है। लेकिन प्रोसेस की सहज गतिशीलता समान है। हम एक विशिष्ट ऑब्जेक्टिव के साथ शुरुआत करेंगे। कंसिस्टेंसी का पहला प्रिंसिपल यह विश्वास है। मैं ऑब्जेक्टिव रूप से अपने एजेस की पहचान करता हूँ। यह मुख्य शब्द ऑब्जेक्टिव है। ऑब्जेक्टिव होने का मतलब है कि दर्दनाक या उत्साहपूर्ण पहुंच से किसी भी मार्केट की जानकारी को डिफाइंड करने व्याख्या करने और समझने की कोई क्षमता नहीं है। ऑब्जेक्टिव होने का तरीका उन विश्वासों से बाहर निकलना है जो आपकी एक्सपेक्टेशंस को न्यूट्रल रखते हैं और हमेशा अननोन शक्तियों को ध्यान में रखते हैं। याद रखें, आपको विशेष रूप से अपने दिमाग को ऑब्जेक्टिव होने और अब मोमेंट के अवसर प्रवाह में केंद्रित रहने के लिए ट्रेंड करना होगा। हमारे दिमाग इस तरह सोचने के लिए स्वाभाविक रूप से तार तार नहीं है। इसलिए एक ऑब्जेक्टिव सुपरवाइजर बनने के लिए आपको मार्केट के पहुँच से सोचना सीखना होगा। मार्केट के नज़रिए से प्राइस मूवमेंट पर कार्रवाई करने के लिए हमेशा अननोन फोर्सेस ट्रेडर इंतजार कर रही हैं। इसलिए मार्केट के पहुँच से हर पल वास्तव में यूनिक है, भले ही वो मोमेंट ठीक उसी तरह दिख, ध्वनि या महसूस हो सकता है जैसे आपके मेमोरी बैंक में किसी मोमेंट लॉग इन किया गया हो। जिस मोमेंट आप या तो निर्णय लेते हैं या मान लेते हैं कि आपको पता है कि आगे क्या होने वाला है, आप ऑटोमेटिकली ही सही होने की अपेक्षा करेंगे। हालाँकि जो आप जानते हैं, कम से कम सोच के रैशनल लेवल पर केवल आपके यूनिक पास्ट को ध्यान में रखा जा सकता है, जिसका मार्केट के पहुँच से वास्तव में क्या हो रहा है, इसका कोई संबंध नहीं हो सकता है। उस समय कोई भी मार्केट जानकारी जो आपकी अपेक्षा के अनुरूप नहीं है, उसे डिफाइंड और दर्दनाक के रूप में एक्सप्लेन करने की क्षमता है। दर्द का अनुभव करने से बचने के लिए आपका दिमाग कॉन्शियस और सबकॉन्शियस दर्द से बचने के सिस्टम के साथ ऑटोमेटिक रूप से कॉम्पनसेशन करेगा, जो आप उम्मीद करते हैं और मार्केट क्या पेशकश कर रहा है के बीच किसी भी अंतर के लिए। आप जो अनुभव करेंगे उसे आमतौर पर भ्रम के रूप में जाना जाता है। भ्रम की स्थिति में आप न तो पर्पसफुल हैं और न ही अब मोमेंट के अवसर प्रवाह से जुड़े हैं। इसके बजाय आप सभी स्पेसिफिक trading एरर्स को करने के लिए हाइपरसेंसिटिव हो जाते हैं, झिझकते हुए, बंदूक कूदते हुए, अपने जोखिम को प्री प्लान नहीं करते, अपने जोखिम को डिफाइंड करते हुए, लेकिन नुकसान को लेने से इनकार करते हुए और trade को एक बड़े हारे हुए में बदल देते हैं, एक जीतने वाले trade से भी बाहर निकलते हैं। जल्द ही एक जीतने वाले trade से कोई लाभ नहीं लेना। एक जीतने वाले trade को एक हारे हुए में बदलना, अपने एंट्री पॉइंट के करीब एक स्टॉप ले जाना, बंद हो जाना और मार्केट ट्रेड को अपने पक्ष में देखना। या trading में बहुत बड़ी स्थिति में trade करना आपकी इक्विटी से संबंध। मार्केट के बारे में पांच फंडामेंटल सच आपकी एक्सपेक्टेशंस को न्यूट्रल रखेंगे। अपने दिमाग को अब मोमेंट अवसर प्रवाह अपने अतीत से वर्तमान मोमेंट को अलग करके में केंद्रित करेंगे और इसलिए इन एरर्स को करने की आपकी क्षमता को समाप्त कर देंगे। जब आप trading एरर्स करना बंद कर देते हैं तो आप खुद पर भरोसा करना शुरू कर देंगे। जैसे जैसे आप में आत्मविश्वास की भावना बढ़ेगी, वैसे वैसे आपके आत्मविश्वास की भावना भी बढ़ेगी। आपका आत्मविश्वास जितना अधिक होगा, आपके ट्रेडों को एग्जीक्यूशन करना उतना ही आसान होगा। बिना रिजर्वेशन या झिझक के अपने एजेस पर कार्य करें। पाँच सच भी मन की एक स्थिति पैदा करेंगे जिसमें आप वास्तव में trading के जोखिमों को स्वीकार करेंगे। जब आप वास्तव में जोखिमों को स्वीकार करते हैं तो आप किसी भी आउटकम के साथ शांति से रहेंगे। जब आप किसी भी आउटकम के साथ शांति में होते हैं तो आप मन की एक लापरवाह, पर्पसफुल स्थिति का अनुभव करेंगे, जहां आप किसी भी अभी पल पर मार्केट जो कुछ भी आपको इसके पर्सपेक्टिव से पेश कर रहे हैं, उस पर विचार करने और कार्य करने के लिए खुद को उपलब्ध कराते हैं। पहला ऑब्जेक्टिव एक मेजर विश्वास के रूप में एकीकृत करना है। मैं न्यूट्रल रूप से अपने एजेस की पहचान करता हूँ। अब चुनौती यह है कि आप वहाँ कैसे पहुँचे? आप अपने आप को एक ऐसे व्यक्ति में कैसे बदलते हैं जो लगातार मार्केट के पर्सपेक्टिव में सोच सकता है? परिवर्तन की प्रोसेस आपकी इच्छा और आपकी इच्छा, आत्म अनुशासन की वस्तु पर फिर से ध्यान केंद्रित करने की इच्छा से शुरू होती है। इच्छा शक्ति है। यह किसी भी चीज से मेल खाने या सहमत होने की जरूरत नहीं है जिसे आप वर्तमान में trading की प्रकृति के बारे में सच मानते हैं। एक विशिष्ट ऑब्जेक्टिव पर पूरी तरह से टारगेटेड एक स्पष्ट इच्छा एक बहुत ही शक्तिशाली उपकरण है। आप अपनी इच्छा के बल का उपयोग अपनी पहचान के लिए एक पूरी तरह से नया एडिशन या डायमेंशंस बनाने के लिए कर सकते हैं। दो या दो से अधिक आपस में विरोधी अवधारणाओं के बीच एनर्जी को मूव करना या अपनी यादों के संदर्भ या ध्रुवता को नेगेटिव से पॉजिटिव में बदलें। मुझे यकीन है कि आप अपना मन बना लें कहावत से परिचित हैं। अपना मन बनाने का इम्प्लिकेशन यह है कि हम वास्तव में इतनी स्पष्टता के साथ तय करते हैं कि हम क्या चाहते हैं, बिल्कुल कोई संदेह नहीं है, और इतने स्ट्रॉन्ग विश्वास के साथ कि इंटरनल या बाहरी रूप से हमारे रास्ते में कुछ भी खड़ा नहीं होता है। यदि हमारे संकल्प के पीछे पर्याप्त शक्ति है, तो हमारी मेंटल स्ट्रक्चर में लगभग तुरंत ही एक बड़े बदलाव का अनुभव करना संभव है।
आंतरिक संघर्षों को इनएक्टिव करना समय का कार्य नहीं है, यह एक कार्य केंद्रित इच्छा है। हालाँकि उस पॉइंट तक पहुँचने में काफ़ी समय लग सकता है जहाँ हम वास्तव में अपना मन बनाते हैं। अन्यथा, अत्यधिक स्पष्टता और स्ट्रॉन्ग विश्वास के अभाव में आत्म अनुशासन की तकनीक समय के साथ काफ़ी अच्छी तरह से काम करेगी, यदि कुछ रूप से आप इसका उपयोग करने के इच्छुक हैं। वहाँ पहुँचने के लिए आपको जितना संभव हो उतना स्ट्रॉन्ग विश्वास और स्पष्टता के साथ अपना मन बनाना चाहिए कि किसी भी चीज़ से अधिक आप अपने trading से स्थिरता, विश्वास, आत्मविश्वास और निष्पक्षता की स्थिति चाहते हैं। ये आवश्यक है क्योंकि यदि आप मेजॉरिटी ट्रेडर्स की तरह हैं तो आप कुछ बहुत ही भयंकर आपस में विरोधी ताकतों के खिलाफ होने जा रहे हैं। उदाहरण के लिए, यदि आप एक बड़े कदम को पकड़ने के उत्साह से ऊपर उठने के लिए, अपने परिवार और दोस्तों को प्रभावित करने के लिए, एक नायक बनने के लिए, रैंडम पुरस्कारों की लत को पूरा करने के लिए, अपनी भविष्यवाणियों के बारे में सही होने के लिए, या कोई अन्य कारण जिसका कंपैटिबल होने से कोई लेना देना नहीं है, तो आप पाएँगे कि इन अन्य प्रेरणाओं का बल न केवल एक बाधा के रूप में कार्य करेगा, जिससे मैं आपको बहुत मुश्किल देने वाला trading एक्सरसाइज कर सकता हूँ, लेकिन यह बहुत अच्छी तरह से हो सकता है इतना मजबूत कि आप बिल्कुल भी व्यायाम न करें। उस लड़के को याद करें जिसे दूसरे बच्चों की तरह बनने और कुत्तों के साथ बातचीत करने की कोई इच्छा नहीं थी। संक्षेप में, उन्होंने अपने मिनिमम चार्ज किए गए पॉजिटिव विश्वास के बीच एक्टिव विरोधाभास के साथ रहने का फैसला किया कि सभी कुत्ते खतरनाक नहीं हैं और उनका मूल नेगेटिव रूप से आरोपित विश्वास है कि सभी कुत्ते खतरनाक हैं। उनके पास दोस्ताना कुत्तों को देखने की क्षमता थी, लेकिन साथ ही साथ उनके साथ बातचीत करना असंभव था। जब तक वो इसे बदलना नहीं चाहता, तब तक इन दोनों मान्यताओं के बीच एनर्जी का असंतुलन ठीक वैसा ही बना रहेगा जैसा कि उसके पूरे जीवन के लिए है। यहाँ तक इस प्रोसेस को शुरू करने के लिए आपको निरंतरता इतनी अधिक चाहनी होगी कि आप trading के लिए अन्य सभी कारणों, प्रेरणाओं या एजेंडा को छोड़ने के लिए तैयार हों, जो उन विश्वासों को एकीकृत करने की प्रोसेस के अनुरूप नहीं है जो निरंतरता पैदा करते हैं। यदि आप इस प्रोसेस को अपने लिए कारगर बनाने जा रहे हैं तो एक स्पष्ट, तीव्र इच्छा एक परम शर्त है।
Exercise learning to trade an edge like a casino. इस एक्सरसाइज का ऑब्जेक्टिव अपने आप को यह विश्वास दिलाना है कि trading केवल संभावनाओं, संख्याओं का एक सरल खेल है, जो स्लॉट मशीन के हैंडल को खींचने से बहुत अलग नहीं है। सूक्ष्म लेवल पर अलग अलग एजेस के आउटकम स्वतंत्र घटनाएँ हैं और एक दूसरे के संबंध में रैंडम हैं। मैक्रो लेवल पर ट्रेडों की एक सीरीज के आउटकम लगातार आउटकम देंगे। संभावनाओं के नजरिए से इसका मतलब है कि स्लॉट मशीन खेलने वाले व्यक्ति होने के बजाय एक ट्रेडर के रूप में आप कैसीनो हो सकते हैं। यदि एक आपके पास एक बढ़त है जो वास्तव में आपके पक्ष में सफलता की संभावना रखती है। दो आप उचित तरीके से ट्रेड करने के बारे में सोच सकते हैं। पाँच फंडामेंटल सच और तीन आप ट्रेडों की एक सीरीज में वो सब कुछ कर सकते हैं जो आपको करने की आवश्यकता है। फिर कैसीनो की तरह आप खेल के मालिक होंगे और एक कंसिस्टेंट विजेता बनेंगे। सेटिंग अप द एक्सरसाइज. एक मार्केट चुनें। ट्रेड करने के लिए एक एक्टिव रूप से कारोबार किया गया स्टॉक या फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट चुनें। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि यह क्या है, जब तक यह तरल है और आप प्रति trading कम से कम 300 शेयरों या तीन फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट्स के ट्रेड के लिए मार्जिन आवश्यकताओं को वहन कर सकते हैं। मार्केट वेरिएबल का एक सेट चुनें जो एक एज को डिफाइंड करता है। यह कोई भी trading सिस्टम हो सकता है जो आप चाहते हैं। आपके द्वारा चुनी गई trading सिस्टम या मेथडोलॉजी मैथमेटिकल, मैकेनिकल या विजुअल प्राइस चार्ट में पैटर्न के आधार पर हो सकती है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप व्यक्तिगत रूप से सिस्टम को डिजाइन करते हैं या इसे किसी और से खरीदते हैं। न ही आपको सबसे अच्छा या सही सिस्टम खोजने या विकसित करने के लिए बहुत अधिक समय लेने या बहुत चुस्त होने की आवश्यकता है। यह एक्सरसाइज सिस्टम के विकास के बारे में नहीं है और यह आपकी एनालिटिकल एबिलिटीज की परीक्षा नहीं है। वास्तव में आपके द्वारा चुने जाने वाले वेरिएबल को मोस्ट ट्रेडर्स के मानकों द्वारा औसत दर्जे का भी माना जा सकता है, क्योंकि इस एक्सरसाइज को करने से आप जो सीखने जा रहे हैं वो इस बात पर निर्भर नहीं है कि आप वास्तव में पैसा कमाते हैं या नहीं। यदि आप इस एक्सरसाइज को एक एजुकेशनल एक्सपेंस मानते हैं तो यह उस समय और प्रयास में कटौती करेगा जो आप अन्यथा सबसे अधिक लाभदायक एजेस को खोजने की कोशिश में खर्च कर सकते हैं। आप में से उन लोगों के लिए जो सोच रहे होंगे, मैं इस बारे में कोई विशेष रिकमेंडेशन नहीं करने जा रहा हूं कि आपको किस सिस्टम या वेरिएबल का उपयोग करना चाहिए।
क्योंकि मेरा मानना कि इस पुस्तक को पढ़ने वाले अधिकांश लोग पहले से ही टेक्निकल एनालिसिस में अच्छी तरह से शिक्षित हैं। यदि आपको अतिरिक्त सहायता की आवश्यकता है तो इस विषय पर सैकड़ों पुस्तकें उपलब्ध हैं। साथ ही सिस्टम सेलर भी हैं जो आपको अपने विचार बेचने के इच्छुक हैं। हालाँकि, अगर आपने इसे स्वयं करने का एक वास्तविक प्रयास किया है, लेकिन फिर भी सिस्टम चुनने में समस्या आ रही है, तो आप मुझसे मार्कडगलस डॉट कॉम या trading in the zone dot com पर संपर्क कर सकते हैं और मैं कुछ रिकमेंडेशंस करूंगा। आप जिस भी सिस्टम का उपयोग करना चुनते हैं उसे फॉलोइंग स्पेसिफिकेशंस के भीतर फिट होना चाहिए। trade एंट्री आपके एज को डिफाइन करने के लिए आपके द्वारा उपयोग किए जाने वाले चर बिल्कुल सटीक होने चाहिए। सिस्टम को इस तरह से डिज़ाइन किया जाना चाहिए कि आपको इस बारे में कोई व्यक्तिपरक निर्णय या निर्णय लेने की आवश्यकता न हो कि आपकी बढ़त मौजूद है या नहीं। यदि मार्केट इस तरह से अलाइंड है जो आपके सिस्टम के कठोर वेरिएबल के अनुरूप है, तो आपके पास एक trade है। यदि नहीं, तो आपके पास कोई trade नहीं है। अवधि कोई अन्य बाहरी या रैंडम कारक समीकरण में प्रवेश नहीं कर सकते हैं। स्टॉप लॉस एग्जिट काम न करने वाले trade से बाहर निकलने पर भी यही शर्तें लागू होती हैं। आपकी कार्यप्रणाली को आपको यह बताना होगा कि trade काम करने जा रहा है या नहीं। यह जानने के लिए आपको कितना जोखिम उठाने की आवश्यकता है। हमेशा एक ऑप्टिमम पॉइंट होता है जिस पर trade के काम न करने की संभावना इतनी कम हो जाती है, विशेष रूप से लाभ क्षमता के संबंध में, कि आप अपना नुकसान उठाने और अगले एज पर कार्य करने के लिए अपने दिमाग को स्पष्ट करने से बेहतर हैं। मार्केट संरचना को यह डिटरमिन करने दें कि यह ऑप्टिमम पॉइंट कहाँ है, बजाय एक मनमानी डॉलर राशि का उपयोग करने के जो आप किसी trade पर जोखिम के लिए तैयार हैं। किसी भी मामले में, आप जो भी सिस्टम चुनते हैं, उसे बिल्कुल सटीक होना चाहिए। किसी सब्जेक्टिव निर्णय लेने की आवश्यकता नहीं है। फिर से, कोई भी बाहरी या रैंडम वेरिएबल इक्वेशन में प्रवेश नहीं कर सकते हैं। टाइम फ्रेम आपकी trading मेथडोलॉजी किसी भी समय सीमा में हो सकती है जो आपको सूटेबल बनाती है, लेकिन आपके सभी प्रवेश और एग्जिट साइन एक ही समय सीमा में होने चाहिए। उदाहरण के लिए, यदि आप 30 मिनट के बार चार्ट पर एक विशेष समर्थन और प्रतिरोध पैटर्न की पहचान करने वाले वेरिएबल का उपयोग करते हैं, तो आपके जोखिम और लाभ के ऑब्जेक्टिव की कैलकुलेशन भी 30 मिनट की समय सीमा में डिटरमिन की जानी चाहिए। हालाँकि, एक टाइम फ्रेम में trading आपको अन्य समय सीमा को फिल्टर के रूप में उपयोग करने से नहीं रोकता है। उदाहरण के लिए, आपके पास एक फिल्टर के रूप में एक नियम हो सकता है जो बताता है कि आप केवल उन ट्रेडों को लेने जा रहे हैं जो मेजर ट्रेंड की दिशा में हैं। एक पुराना trading एक्सियम है कि ट्रेंड आपका मित्र है। इसका मतलब है कि जब आप मेजर ट्रेंड की दिशा में ट्रेड करते हैं तो आपके पास सफलता की संभावना अधिक होती है, यदि कोई हो। वास्तव में सबसे कम जोखिम वाला ट्रेड सफलता की हाईएस्ट प्रोबेबिलिटी के साथ तब होता है जब आप एक अपट्रेंडिंग मार्केट में डिप्स समर्थन खरीद रहे हों या डाउन ट्रेंडिंग मार्केट में रैलियां रेजिस्टेंस बेच रहे हों। यह नियम कैसे काम करता है, यह समझाने के लिए मान लें कि आपने 30 मिनट की समय सीमा में समर्थन और प्रतिरोध पैटर्न की पहचान करने का एक सटीक तरीका चुना है। नियम यह है कि आप केवल मेजर ट्रेंड की दिशा में ट्रेड्स करने जा रहे हैं। एक ट्रेंडिंग मार्केट को एक अप ट्रेंडिंग मार्केट के लिए हायर हाइज और हायर लोज की एक सीरीज के रूप में डिफाइंड किया जाता है और एक डाउन ट्रेंडिंग मार्केट के लिए लोअर हाइज और लोअर लोज की एक सीरीज के रूप में डिफाइन किया जाता है। समय सीमा जितनी लंबी होगी, ट्रेंड उतनी ही अधिक महत्वपूर्ण होगी। इसलिए डेली बार चार्ट पर एक ट्रेंडिंग मार्केट 30 मिनट के बार चार्ट पर ट्रेंडिंग मार्केट की तुलना में अधिक महत्वपूर्ण है। इसलिए डेली बार चार्ट पर रुझान 30 मिनट के बार चार्ट पर ट्रेंड से अधिक होगा और इसे मेजर ट्रेंड माना जाएगा। मेजर ट्रेंड की दिशा डिटरमिन करने के लिए देखें कि डेली बार चार्ट पर क्या हो रहा है। यदि ट्रेंड डेली रूप से ऊपर है तो आप केवल 30 मिनट के चार्ट पर समर्थन के रूप में आपकी बढ़त को डिफाइन करने के लिए बेचने या रिट्रेसमेंट की तलाश करने जा रहे हैं। वहीं से आप खरीदार बन जाएंगे। दूसरी ओर, यदि ट्रेंड डेली पर नीचे है तो आप केवल 30 मिनट के चार्ट पर एक सेलर होने के लिए एक रेजिस्टेंस लेवल के रूप में डिफाइन करने के लिए एक रैली की तलाश करने जा रहे हैं। आपका ऑब्जेक्टिव यह डिटरमिन करना है कि डाउन ट्रेंडिंग मार्केट में यह इंट्राडे आधार पर कितनी दूर तक रैली कर सकता है और फिर भी लंबी ट्रेंड की समरूपता का उल्लंघन नहीं करता है। एक अप ट्रेंडिंग मार्केट में आपका ऑब्जेक्टिव यह डिटरमिन करना है कि लंबी ट्रेंड की समरूपता का उल्लंघन किए बिना यह इंट्राडे आधार पर कितनी दूर तक बिक सकता है।
इन इंट्राडे सपोर्ट और रेजिस्टेंस पॉइंट्स के साथ आमतौर पर बहुत कम जोखिम जुड़ा होता है, क्योंकि आपको यह बताने के लिए मार्केट को उनसे बहुत आगे जाने की ज़रूरत नहीं है कि trade काम नहीं कर रहा है। मुनाफा लेना, मानो या न मानो, सभी स्किल्स में से एक को लगातार सफल ट्रेडर बनने के लिए सीखने की ज़रूरत है। लाभ लेना सीखना शायद मास्टर करना सबसे कठिन है। कई व्यक्तिगत, अक्सर बहुत कॉम्प्लेक्स साइकोलॉजिकल फैक्टर, साथ ही साथ किसी के मार्केट एनालिसिस की इफेक्टिवनेस इक्वेशन में प्रवेश करती है। दुर्भाग्य से, इश्यूज के इस कॉम्प्लेक्स मैट्रिक्स को सुलझाना इस पुस्तक के दायरे से परे है। मैं इसे इसलिए पॉइंटेड करता हूँ ताकि आप में से जो टेबल पर पैसा छोड़ने के लिए खुद को पीटने के तैयार हों, वे आराम कर सकें और खुद को आराम दे सकें। अन्य सभी स्किल्स हासिल करने के बाद भी आपको इस एक को समझने में बहुत लंबा समय लग सकता है। निराशा मत करो। एक लाभ लेने वाली व्यवस्था स्थापित करने का एक तरीका है जो कम से कम कंसिस्टेंसी के फिफ्थ प्रिंसिपल के ऑब्जेक्टिव को पूरा करता है। मैं खुद को भुगतान करता हूँ क्योंकि मार्केट मुझे पैसा उपलब्ध कराता है। यदि आप अपने आप में एक विश्वास स्थापित करने जा रहे हैं कि आप एक कंसिस्टेंट विजेता हैं, तो आपको उस विश्वास के अनुरूप अनुभव बनाने होंगे, क्योंकि विश्वास का ऑब्जेक्टिव लगातार जीत रहा है। आप एक जीतने वाले trade में लाभ कैसे लेते हैं यह मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। यह एक्सरसाइज का एकमात्र हिस्सा है जिसमें आप जो कुछ भी करते हैं उसके बारे में आपके पास कुछ हद तक बुद्धिमानी होगा। सहज आधार यह है कि एक जीतने वाले trade में आप कभी नहीं जानते कि मार्केट आपकी दिशा में कितनी दूर जा रहा है। मार्केट शायद ही कभी सीधे ऊपर या सीधे नीचे जाते हैं। 1999 के डाउनफॉल में कई नास्डैक इंटरनेट स्टॉक इस स्टेटमेंट के एक स्पष्ट एक्सेप्शन थे। आमतौर पर मार्केट ऊपर जाते हैं और फिर ऊपर की ओर बढ़ने के कुछ हिस्से को वापस लेते हैं, या नीचे जाएं और फिर नीचे की ओर जाने के कुछ हिस्से को फिर से ट्रेस करें। ये प्रोपोर्शनल रिसाइकलिंग एक विजयी trade में बने रहना बहुत डिफिकल्ट बना सकते हैं। सामान्य रिट्रेसमेंट के बीच अंतर करने के लिए आपको एक अत्यंत रिफाइंड और ऑब्जेक्टिव एनालिस्ट होना होगा। जब मार्केट में अभी भी आपके trade की ओरिजिनल डायरेक्शन में आगे बढ़ने की क्षमता है और एक रिट्रेसमेंट जो सामान्य नहीं है। जब संभावित आपके trade की ओरिजिनल डायरेक्शन में कोई भी आगे की गति बहुत कम हो जाती है, यदि कोई नहीं है।
यदि आप कभी नहीं जानते कि मार्केट आपकी दिशा में कितनी दूर जाने वाला है तो आप कब और कैसे मुनाफा लेते हैं? सवाल यह है कि मार्केट को पढ़ने और इसे रोकने के लिए सबसे संभावित स्थानों को चुनने की आपकी क्षमता का कार्य कब होता है। इसे न्यूट्रल रूप से करने की क्षमता के अभाव में साइकोलॉजिकल पहुँच से कार्रवाई का सबसे अच्छा तरीका है कि आप अपनी स्थिति को थर्ड या क्वार्टर्स में डिवाइडेड करें और स्थिति को मापें क्योंकि मार्केट आपके पक्ष में चलता है। यदि आप फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट्स का trading कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि trade के लिए आपकी मिनिमम स्थिति कम से कम तीन या चार अनुबंध है। शेयरों के लिए मिनिमम स्थिति शेयरों की कोई भी नंबर है जो तीन या चार से डिविजिबल है। इसलिए आप एक ऑड लॉट ऑर्डर के साथ समाप्त नहीं होते हैं। यहाँ जिस तरह से मैं जीत की स्थिति से बाहर निकलता हूँ। जब मैंने पहली बार trading करना शुरू किया, खासकर पहले तीन साल उन्नीस से 1981 के दौरान, मैं अपनी trading एक्टिविटीज़ के रिजल्ट्स का पूरी तरह और नियमित रूप से एनालिसिस करता था। एक चीज़ जो मैंने खोजी वो यह थी कि मार्केट में कम से कम मेरी दिशा में जाने के बिना मैं शायद ही कभी किसी नुकसान के लिए किसी trade से बाहर निकला था। एवरेज हर दस ट्रेडों में से केवल एक इमीडिएट हारने वाला था जो कभी भी मेरी दिशा में नहीं गया। अन्य 25 से 30 प्रतिशत ट्रेडों में से जो फाइनली हारे हुए थे। मार्केट आमतौर पर मुझे रिवाइज्ड करने और रोकने से पहले तीन या चार टिक्स द्वारा मेरी दिशा में चला गया। मैंने कैलकुलेशन की कि अगर मुझे हर बार मार्केट में मुझे अपनी मूल स्थिति का कम से कम वन थर्ड हिस्सा लेने की आदत हो जाती है तो साल के अंत में एक्यूमुलेटेड जीत मेरे खर्चों का भुगतान करने की दिशा में एक लंबा रास्ता तय करेगी। मैं सही था। आज तक जब भी मार्केट मुझे लेने के लिए कुछ देता है, मैं हमेशा बिना किसी हिचकिचाहट के जीतने की स्थिति के एक हिस्से को हटा देता हूँ। यह कितना हो सकता है यह मार्केट पर निर्भर करता है। यह प्रत्येक मामले में एक अलग राशि होगी। उदाहरण के लिए ट्रेजरी बॉन्ड फ्यूचर्स में जब मुझे चार टिक्स मिलते हैं तो मैं अपनी पोजीशन का वन थर्ड हटा देता हूँ। फ्यूचर्स में मैं वन एंड हाफ़ से दो फुल मार्क्स के लाभ के लिए वन थर्ड छूट लेता हूँ। एक बॉन्ड trade में मैं आमतौर पर यह पता लगाने के लिए छह से अधिक टिक्स का जोखिम नहीं उठाता कि क्या trade काम करने वाला है। एक उदाहरण के रूप में थ्री कॉन्ट्रैक्ट trade का उपयोग करना, यह कैसे काम करता है?
यदि मैं किसी स्थिति में आता हूँ और मार्केट तुरंत मेरे खिलाफ जाता है, मुझे कम से कम चार टिक्स दिए बिना मुझे 18 टिक हानि के लिए trade से बाहर कर दिया जाता है, लेकिन जैसा कि मैंने संकेत दिया है, ऐसा अक्सर नहीं होता है। अधिक संभावना है, trade हारने से पहले कुछ छोटी राशि से मेरे पक्ष में जाता है। यदि यह मेरे पक्ष में कम से कम चार टीकों से जाता है, तो मैं उन चार टीकों को एक अनुबंध पर लेता हूँ। मैंने जो किया है वो अन्य दो कॉन्ट्रैक्ट्स पर मेरे कुल जोखिम को 10 टीआईसी से कम कर देता है। अगर मार्केट मुझे पिछले दो कॉन्ट्रैक्ट से रोकता है, तो trade पर शुद्ध नुकसान केवल एट टिक्स होता है। अगर मैं पिछले दो कॉन्ट्रैक्ट्स पर नहीं रुकता और मार्केट मेरी दिशा में चलता है, तो मैं किसी प्रीडिटर्मिन्ड लाभ ऑब्जेक्टिव पर स्थिति के अगले तीसरे हिस्से को बंद कर देता हूँ। यह कुछ लंबी समय सीमा सपोर्ट और रेजिस्टेंस या पिछले महत्वपूर्ण हाई और लो के परीक्षण पर आधारित है। जब मैं सेकंड थर्ड पर लाभ लेता हूँ, तो मैं स्टॉप लॉस को अपने मूल एंट्री पॉइंट पर भी ले जाता हूँ। अब मेरे पास trade पर शुद्ध लाभ है, भले ही पोजीशन के अंतिम तीसरे हिस्से में कुछ भी हो। दूसरे शब्दों में, मेरे पास अब जोखिम मुक्त अवसर है। मैं पर्याप्त रूप से जोर नहीं दे सकता और न ही पब्लिशर इस पेज पर शब्दों को इतना बड़ा बना सकता है कि जोखिम मुक्त अवसर की स्थिति का अनुभव करना आपके लिए कितना महत्वपूर्ण है। जब आप एक ऐसी स्थिति स्थापित करते हैं जिसमें जोखिम मुक्त अवसर होता है, तब तक खोने का कोई रास्ता नहीं है जब तक कि कुछ बहुत ही असामान्य न हो, जैसे कि आपके स्टॉप के माध्यम से एक सीमा ऊपर या नीचे की ओर बढ़ना। यदि सामान्य परिस्थितियों में खोने का कोई रास्ता नहीं है, तो आपको यह अनुभव होता है कि आराम से लापरवाह मन की स्थिति के साथ trade में वास्तव में कैसा महसूस होता है। इस पॉइंट को स्पष्ट करने के लिए कल्पना कीजिए कि आप एक विनिंग trade में हैं। मार्केट ने आपकी दिशा में काफी महत्वपूर्ण कदम उठाया, लेकिन आपने कोई लाभ नहीं लिया क्योंकि आपको लगा कि यह और भी आगे जा रहा है। हालाँकि आगे बढ़ने के बजाय मार्केट आपके ओरिजिनल एंट्री पॉइंट पर या उसके बहुत करीब तक trade करता है। आप घबराते हैं और परिणामस्वरूप trade को समाप्त कर देते हैं, क्योंकि आप नहीं चाहते कि एक बार जीतने वाला trade हारे हुए में बदल जाए। लेकिन जैसे ही आप बाहर होते हैं, मार्केट ठीक उसी तरह वापस आ जाता है।
जो एक विनिंग trade होता। यदि आपने अपने आप को जोखिम मुक्त अवसर की स्थिति में रखते हुए स्केलिंग करके कुछ मुनाफे में बंद कर दिया था, तो इस बात की बहुत कम संभावना है कि आप उस मामले के लिए किसी तनाव या चिंता से घबरा गए होंगे या महसूस करेंगे। मेरे पास अभी भी मेरी स्थिति का वन थर्ड रिमेनिंग है। अब क्या? मैं मार्केट के रुकने की सबसे संभावित जगह की तलाश में हूँ। यह आमतौर पर लंबी समय सीमा में एक महत्वपूर्ण हाई और लो होता है। मैं उस स्थान के ठीक नीचे एक लंबी स्थिति में या उस स्थान के ठीक ऊपर एक छोटी स्थिति में समाप्त करने के लिए अपना आदेश देता हूँ। मैं अपने आदेश ठीक ऊपर या ठीक नीचे देता हूँ क्योंकि मुझे trade के अंतिम टिक को निचोड़ने की परवाह नहीं है। मैंने वर्षों से पाया है कि ऐसा करने की कोशिश करना इसके लायक नहीं है। एक अन्य कारक जिस पर आपको ध्यान देने की आवश्यकता है वो है आपका risk to reward ratio. Risk to reward ratio dollar का मूल्य है कि आपको लाभ क्षमता के सापेक्ष कितना जोखिम उठाना है। आदर्श रूप से आपका रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो कम से कम तीन एक होना चाहिए, जिसका अर्थ है कि आप प्रत्येक तीन डॉलर की लाभ क्षमता के लिए केवल एक डॉलर का जोखिम उठा रहे हैं। यदि आपकी बढ़त और जिस तरह से आप अपने ट्रेडों से बाहर निकलते हैं, आपको three ratio one risk to reward ratio देते हैं, तो आपका जीतने वाला trade प्रतिशत 50 प्रतिशत से कम हो सकता है और आप अभी भी लगातार पैसा कमाएँगे। एक three ratio one risk to reward ratio आदर्श है। हालाँकि इस एक्सरसाइज के पर्पसेस के लिए इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि यह क्या है, और न ही इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप इसे कितनी प्रभावी ढंग से करते हैं। जब तक आप इसे करते हैं, जब मार्केट में पैसा उपलब्ध हो तो उचित प्रॉफिट लेवल्स पर अपने आप को भुगतान करने के लिए सबसे अच्छा प्रयास करें। एक trade का हर हिस्सा जिसे आप एक विजेता के रूप में शुरू करते हैं, आपके विश्वास में योगदान देगा कि आप लगातार विजेता हैं। सभी नंबर्स इवेंचुअली बेहतर अलाइनमेंट में आ जाएँगी क्योंकि आपके लगातार बने रहने की क्षमता में आपका विश्वास मजबूत हो जाता है। Trading in sample sizes. सबसे रीसेंट trade के परिणामों पर टिपिकल trader प्रैक्टिकल रूप से रहता है या मर जाता है, भावनात्मक रूप से। अगर वो विजेता होता तो वो खुशी खुशी अगले trade में जाता।
अगर ऐसा नहीं होता तो वो अपनी बढ़त की व्यवहार्यता पर सवाल उठाना शुरू कर देगा। यह पता लगाने के लिए कि कौन से वेरिएबल काम करते हैं, वे कितनी अच्छी तरह काम करते हैं और क्या काम नहीं करते हैं। हमें एक सिस्टमैटिक अप्रोच की आवश्यकता है। एक ऐसा जो किसी भी रैंडम वेरिएबल्स को ध्यान में नहीं रखता है। इसका मतलब यह है कि हमें विशिष्ट ट्रेडर के सीमित ट्रेड बाय ट्रेड पर्सपेक्टिव से सफलता या विफलता की अपनी परिभाषा को 20 ट्रेडों या उससे अधिक के सैंपल साइज तक एक्सटेंडेड गाइडलाइन करना होगा। आपके द्वारा तय की गई कोई भी बढ़त कुछ सीमित नंबर में मार्केट वेरिएबल या उन वेरिएबल्स के बीच संबंधों पर आधारित होगी जो मार्केट की क्षमता को ऊपर या नीचे ले जाने की क्षमता को मापते हैं। मार्केट के पहुँच से प्रत्येक ट्रेडर जिसके पास ट्रेड करने या बंद करने की क्षमता है, वो प्राइस मूवमेंट पर एक बल के रूप में कार्य कर सकता है और इसलिए एक मार्केट वेरिएबल है। कोई भी बढ़त या टेक्निकल सिस्टम प्रत्येक ट्रेडर और किसी ट्रेड को शुरू करने या बंद करने के उसके कारणों को ध्यान में नहीं रख सकती है। नतीजतन, मार्केट वेरिएबल का कोई भी सेट जो एज को डिफाइन करता है, वो बहुत लिक्विड सब्सटेंस के स्नैपशॉट की तरह होता है, जो सभी संभावनाओं के केवल एक सीमित हिस्से को कैप्चर करता है। जब आप मार्केट में वेरिएबल के किसी भी सेट को लागू करते हैं, तो वे लंबे समय तक बहुत अच्छी तरह से काम कर सकते हैं। लेकिन थोड़ी देर बाद आप पाएँगे कि उनकी प्रभावशीलता कम हो गई है। ऐसा इसलिए है क्योंकि सभी पार्टिसिपेंट्स मार्केट के बीच बातचीत की अंतर्निहित गतिशीलता बदल रही है। नए ट्रेडर मार्केट में अपने स्वयं के अनूठे विचारों के साथ आते हैं कि क्या उच्च है और क्या कम है, और अन्य ट्रेडर चले जाते हैं। धीरे धीरे ये परिवर्तन मार्केट की चाल की अंतर्निहित गतिशीलता को प्रभावित करते हैं। कोई भी स्नैपशॉट वेरिएबल्स का कठोर सेट इन सूक्ष्म परिवर्तनों को ध्यान में नहीं रख सकता है। आप मार्केट के उतार चढ़ाव की अंतर्निहित गतिशीलता में इन सूक्ष्म परिवर्तनों की भरपाई कर सकते हैं और फिर भी नमूना आकारों में ट्रेड करके एक सुसंगत पहुँच बनाए रख सकते हैं। आपके नमूने का आकार आपके वेरिएबल्स को न्यूट्रल और पर्याप्त टेस्टिंग देने के लिए पर्याप्त बड़ा होना चाहिए, लेकिन साथ ही साथ इतना छोटा भी होना चाहिए कि यदि उनकी इफेक्टिवनेस कम हो जाती है तो आप इसका पता लगा सकते हैं इससे पहले कि आप एक अत्यधिक राशि खो दें। मैंने पाया है कि कम से कम 20 ट्रेडों का एक नमूना आकार इन दोनों आवश्यकताओं को पूरा करता है।
टेस्टिंग। एक बार जब आप इन विशिष्टताओं के अनुरूप वेरिएबल के एक सेट पर निर्णय लेते हैं तो आपको यह देखने के लिए उनका परीक्षण करना होगा कि वे कितनी अच्छी तरह काम करते हैं। यदि आपके पास ऐसा करने के लिए अप्रोप्रिएट सॉफ्टवेयर है तो आप शायद पहले से ही प्रोसीजर्स से फेमिलियर हैं। यदि आपके पास टेस्टिंग सॉफ्टवेयर नहीं है तो आप या तो अपने वेरिएबल्स का टेस्ट फॉरवर्ड कर सकते हैं या इसे आपके लिए करने के लिए एक टेस्ट सर्विस हायर पर ले सकते हैं। यदि आपको किसी टेस्ट सर्विस के लिए रिकमेंडेशन की आवश्यकता है तो मुझे एक रेफरल के लिए मार्कडगलस डॉट कॉम या trading in the zone dot com पर संपर्क करें। किसी भी मामले में ध्यान रखें कि एक्सरसाइज का ऑब्जेक्टिव trading को एक व्हीकल के रूप में उपयोग करना सीखना है कि कैसे निष्पक्ष रूप से मार्केट के पर्सपेक्टिव में सोचना है, जैसे कि आप एक कैसीनो ऑपरेटर थे। अभी आपके सिस्टम का बॉटम लाइन प्रदर्शन बहुत महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन यह महत्वपूर्ण है कि आपको इस बात का अच्छा अंदाजा हो कि आप विन टू लॉस रेशियो, विजेता ट्रेडों की नंबर रिलेटिव के रूप में क्या उम्मीद कर सकते हैं। आपके नमूना आकार के लिए ट्रेडों को खोने की नंबर के लिए जोखिम स्वीकार करना। इस एक्सरसाइज की एक आवश्यकता यह है कि आप पहले से जानते हैं कि आपके 20 टीराडे के नमूने के आकार में प्रत्येक trade पर आपका जोखिम क्या है। जैसा कि अब आप जानते हैं, जोखिम को जानना और जोखिम को स्वीकार करना दो अलग-अलग चीजें हैं। मैं चाहता हूं कि आप इस एक्सरसाइज में जो जोखिम उठा रहे हैं, उसके डॉलर मूल्य के साथ आप यथासंभव सहज रहें, क्योंकि एक्सरसाइज के लिए आवश्यक है कि आप 20 टीराडे सैंपल साइज का उपयोग करें। संभावित जोखिम यह है कि आप सभी 20 ट्रेडों पर हार जाएंगे। जाहिर तौर पर यह सबसे खराब स्थिति है। यह एक घटना के रूप में होने की संभावना है कि आप सभी 20 ट्रेडों पर जीतेंगे, जिसका अर्थ है कि इसकी बहुत संभावना नहीं है। फिर भी यह एक संभावना है। इसलिए आपको इस एक्सरसाइज को इस तरह से स्थापित करना चाहिए कि आप सभी 20 ट्रेडों पर खोने के जोखिम डॉलर मूल्य में को स्वीकार कर सकें। उदाहरण के लिए, यदि आप एस एंड पी फ्यूचर्स का trading कर रहे हैं, तो आपके एज की आवश्यकता हो सकती है कि आप पर कॉन्ट्रैक्ट थ्री फुल पॉइंट्स को जोखिम में डाल सकते हैं ताकि यह पता लगाया जा सके कि trade काम करने वाला है या नहीं। चूंकि एक्सरसाइज के लिए आवश्यक है कि आप प्रति trade कम से कम तीन कॉन्ट्रैक्ट्स का trade करें। यदि आप बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स का उपयोग करते हैं तो प्रति trade जोखिम का कुल डॉलर मूल्य 2250 डॉलर है।
जोखिम का संचित डॉलर मूल्य यदि आप सभी 20 ट्रेडों में हार जाते हैं तो पैंतालीस हज़ार डॉलर है। आप इस एक्सरसाइज पर पैंतालीस हज़ार डॉलर का जोखिम उठाने में सहज नहीं हो सकते हैं। यदि आप सहज नहीं हैं, तो आप मिनी कॉन्ट्रैक्ट्स एमएनआई का ट्रेड करके जोखिम के डॉलर मूल्य को कम कर सकते हैं। वे बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स के मूल्य का पांचवां हिस्सा हैं। इसलिए प्रति ट्रेड जोखिम का कुल डॉलर मूल्य 450 डॉलर हो जाता है और सभी 20 ट्रेडों के लिए संचित जोखिम 9000 डॉलर है। यदि आप स्टॉक का trading कर रहे हैं तो आप वही काम कर सकते हैं। बस प्रति ट्रेड शेयरों की नंबर को कम करते रहें जब तक कि आप एक ऐसे पॉइंट पर न पहुंच जाएं जहां आप सभी 20 ट्रेडों के लिए कुल एक्यूमुलेटेड जोखिम के साथ सहज हों। मैं नहीं चाहता कि आप अपने आराम के लेवल को संतुष्ट करने के लिए अपने स्थापित जोखिम पैरामीटर्स को बदल दें। यदि आपके शोध के आधार पर आपने यह डिटरमिन किया है कि एस एंड पी में तीन पॉइंट जोखिम ऑप्टिमम दूरी है, तो आपको मार्केट को अपने एज के खिलाफ ट्रेड करने देना चाहिए। यह बताने के लिए कि यह स्थिति में रहने के लायक नहीं है। फिर इसे तीन पर छोड़ दें अंक। इस वेरिएबल को तभी बदलें जब टेक्निकल एनालिसिस के नज़रिए से इसकी आवश्यकता हो। यदि आपने अपनी स्थिति के आकार को कम करने के लिए हर संभव प्रयास किया है और आप पाते हैं कि आप अभी भी सभी 20 ट्रेडों पर खोने के संचित डॉलर मूल्य के साथ सहज नहीं हैं, तो मेरा सुझाव है कि आप एक नकली ब्रोकरेज सेवा के साथ एक्सरसाइज करें। नकली ब्रोकरेज सेवा के साथ भरने और ब्रोकरेज स्टेटमेंट सहित ट्रेडों को रखने और बंद करने की प्रोसेस के बारे में सब कुछ वास्तविक ब्रोकरेज फर्म के समान ही है, सिवाय इसके कि ट्रेडों को वास्तव में मार्केट में प्रवेश नहीं किया जाता है। परिणामस्वरूप आपके पास वास्तव में कोई पैसा जोखिम में नहीं है। एक नकली ब्रोकरेज सेवा वास्तविक मार्केट स्थितियों के तहत वास्तविक समय में एक्सरसाइज करने के लिए एक एक्सीलेंट उपकरण है। यह एक trading सिस्टम के आगे परीक्षण के लिए एक उत्कृष्ट उपकरण भी है। अन्य भी हो सकते हैं, लेकिन इस प्रकृति की एकमात्र सेवा जिसे मैं जानता हूं वो है order track dot com. Doing the exercise. जब आपके पास वेरिएबल का एक सेट होता है जो डिस्क्राइब्ड स्पेसिफिकेशंस के अनुरूप होता है, तो आप जानते हैं कि ईच ट्रेड की लागत क्या है। यह पता लगाने के लिए कि क्या यह काम करने जा रहा है, आपके पास लाभ लेने की योजना है, और आप जानते हैं कि आप एक के रूप में क्या उम्मीद कर सकते हैं आपके नमूने के आकार के लिए विन एंड लॉस रेशियो।
तो आप एक्सरसाइज शुरू करने के लिए तैयार हैं। नियम सरल हैं। अपने सिस्टम को ठीक उसी तरह ट्रेड करें जैसे आपने इसे डिज़ाइन किया है। इसका मतलब है कि आपको अपने बढ़त के कम से कम अगले 20 घटनाओं के trading के लिए खुद को प्रतिबद्ध करना होगा, न केवल अगले trade या अगले कुछ trade, बल्कि सभी 20, चाहे कुछ भी हो। आप किसी अन्य बाहरी कारकों से विचलित, उपयोग या प्रभावित नहीं हो सकते हैं। या वे चर बदल सकते हैं जो आपके एज को डिफाइंड करते हैं जब तक कि आप एक पूर्ण नमूना आकार पूरा नहीं कर लेते। कठोर वेरिएबल के साथ एक्सरसाइज की स्थापना करके जो आपकी बढ़त, रिलेटिवली कुछ बाधाओं और आपके नमूना आकार में ईच trade को लेने की कमिटमेंट को डिफाइंड करता है। आपने एक trading सिस्टम बनाई है जो एक कैसीनो के संचालन की नकल करता है। कसिनो एक ऐसी घटना पर लगातार पैसा क्यों कमाते हैं जिसका एक रैंडम आउटकम होता है? क्योंकि वे जानते हैं कि घटनाओं की एक सीरीज में ऑड्स उनके पक्ष में हैं। वे यह भी जानते हैं कि अनुकूल बाधाओं के लाभों का एहसास करने के लिए उन्हें हर आयोजन में भाग लेना होगा। वे इन व्यक्तिगत घटनाओं में से प्रत्येक के आउटकम की अग्रिम भविष्यवाणी करने की कोशिश करके लाठी के किस हाथ, रूलेट व्हील के स्पिन या पासा के रोल को चुनने और चुनने की प्रोसेस में अटैचमेंट नहीं हो सकते हैं। यदि आप पाँच बेसिक सच में विश्वास करते हैं और आप मानते हैं कि trading केवल एक संभावना का खेल है, स्लॉट मशीन के हैंडल को खींचने से बहुत अलग नहीं है, तो आप पाएँगे कि यह एक्सरसाइज सहज सरल होगा क्योंकि आपकी इच्छा के माध्यम से पालन करने की इच्छा है प्रत्येक trade को अपने नमूने के आकार में लेने की आपकी प्रतिबद्धता के साथ और trading की संभाव्य प्रकृति में आपका विश्वास पूर्ण सद्भाव में होगा। एज अ रिजल्ट, कोई भय, प्रतिरोध या विचलित करने वाले विचार नहीं होंगे। बिना किसी आरक्षण या झिझक के, जब आपको इसे करने की आवश्यकता हो, तो आपको ठीक वही करने से कौन रोक सकता है जो आपको करने की आवश्यकता है? कुछ भी तो नहीं। दूसरी ओर, यदि यह आपके साथ पहले से नहीं हुआ है, तो यह एक्सरसाइज संभावनाओं में न्यूट्रल रूप से सोचने की आपकी इच्छा और इस इच्छा के विरोध में आपके अंदर की सभी ताकतों के बीच एक आमने सामने टकराव पैदा करने वाला है। इस एक्सरसाइज को करने में आपको जितनी कठिनाई होगी, वो उस मात्रा के सीधे रेशियो में होगी जिस तक ये संघर्ष मौजूद हैं। एक डिग्री या किसी अन्य के लिए आप पिछले पैराग्राफ में मेरे द्वारा वर्णित के ठीक विपरीत अनुभव करेंगे। यदि आप इस एक्सरसाइज को करने के अपने पहले दो प्रयासों को लगभग असंभव पाते हैं तो सरप्राइज न हो।
आपको इन संघर्षों को कैसे संभालना चाहिए? अपने आप पर नज़र रखें और अपने ऑब्जेक्टिव पर फिर से ध्यान केंद्रित करने के लिए आत्म अनुशासन की तकनीक का उपयोग करें। पाँच फंडामेंटल ट्रूथ और कंसिस्टेंसी के साथ प्रिंसिपल्स को लिख लें और जब भी आप trading कर रहे हों तो उन्हें हर समय अपने सामने रखें। स्ट्रॉन्ग विश्वास के साथ उन्हें बार बार अपने आप को दोहराएँ। हर बार जब आप नोटिस करते हैं कि आप सोच रहे हैं, कह रहे हैं या कुछ ऐसा कर रहे हैं जो इन सच या सिद्धांतों के साथ इनकंसिस्टेंट है, तो संघर्ष को स्वीकार करें। आपस में विरोधी ताकतों के अस्तित्व को नकारने की कोशिश न करें। वे केवल आपके मानस के हिस्से हैं जो समझ में आता है, सच के अपने वर्शन्स के लिए बहस कर रहे हैं। जब ऐसा होता है तो ठीक उसी पर ध्यान केंद्रित करें जिसे आप पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं। यदि आपका ऑब्जेक्टिव न्यूट्रल रूप से सोचना है तो एसोसिएशन प्रोसेस को बाधित करें, ताकि आप अब पल के अवसर प्रवाह में रह सकें। गलत होने, पैसे खोने, गुम होने और टेबल पर पैसे छोड़ने के अपने डर के माध्यम से कदम उठाएँ, ताकि आप एरर्स करना बंद कर सकें और खुद पर भरोसा करना शुरू कर सकें। तब आपको पता चल जाएगा कि आपको क्या करना है। जितना हो सके अपनी trading व्यवस्था के नियमों का पालन करें। पाँच फंडामेंटल ट्रूथ पर ध्यान केंद्रित करते हुए आपके नियमों के अनुसार ठीक वैसा ही करना। फाइनली trading की वास्तविक प्रकृति के बारे में आपके सभी संघर्षों को हल कर देगा। हर बार जब आप वास्तव में कुछ ऐसा करते हैं जो पाँच फंडामेंटल ट्रूथ में से एक की पुष्टि करता है, तो आप आपस में विरोधी मान्यताओं से एनर्जी खींच रहे होंगे और संभावनाओं में विश्वास और लगातार आउटकम उत्पन्न करने की आपकी क्षमता में एनर्जी जोड़ रहे होंगे। आखिरकार आपकी नई मान्यताएँ इतनी शक्तिशाली हो जाएँगी कि यह आपके ऑब्जेक्टिव्स के अनुरूप सोचने और कार्य करने के लिए आपकी ओर से कोई कॉन्शियस प्रयास नहीं करेगा। आपको कुछ रूप से पता चल जाएगा कि संभावनाओं में सोचना आपकी पहचान का एक कार्यशील हिस्सा है, जब आप बिना किसी कठिनाई, प्रतिरोध या आपस में विरोधी विचारों के कम से कम 20 या अधिक ट्रेडों के एक नमूने के आकार से गुजरने में सक्षम होंगे, जो आपको ठीक वही करने से विचलित करते हैं जो आपका मैकेनिकल सिस्टम के लिए कहता है। तब और उसके बाद ही आप trading के अधिक उन्नत सब्जेक्टिव या सहज स्टेजेस में जाने के लिए तैयार होंगे। अ फाइनल नोट, बिना किसी विचलन, विचलित करने वाले विचारों या कार्य करने में झिझक के अपनी योजना का पालन करते हुए ट्रेडों के कम से कम एक नमूना आकार के माध्यम से प्राप्त करने से पहले यह अनुमान लगाने की कोशिश न करें कि इसमें कितना समय लगेगा। इसमें जितना समय लगेगा उतना ही समय लगेगा। यदि आप एक पेशेवर गोल्फर बनना चाहते हैं तो दस हज़ार या अधिक गोल्फ गेंदों को मारने के लिए खुद को समर्पित करना असामान्य नहीं होगा। जब तक कि आपके स्विंग में मूवमेंट्स का सटीक संयोजन आपकी मांसपेशियों की स्मृति में इतना सहज न हो कि आपको अब इसके बारे में सोचना न पड़े। होशपूर्वक, जब आप उन गोल्फ गेंदों को मार रहे होते हैं तो आप किसी के खिलाफ वास्तविक खेल नहीं खेल रहे होते हैं या बड़ा टूर्नामेंट नहीं जीत रहे होते हैं। आप ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि आप मानते हैं कि स्किल्स एक्विजिशन और प्रैक्टिस आपको जीतने में मदद करेगा। एक ट्रेडर के रूप में लगातार विजेता बनना सीखना कोई अलग बात नहीं है। मैं आपको महान सफलता की कामना करता हूँ और कहूँगा कि गुड लक, लेकिन यदि आप अप्रोप्रिएट स्किल्स प्राप्त करने के लिए काम करते हैं तो आपको वास्तव में भाग्य की आवश्यकता नहीं होगी। End of book.